हेलो बच्चों, welcome to JEEtpoint. JEEtpoint में आपका बहुत बहुत स्वागत है। पिछले लेक्चर में हमने वर्टिकल सर्कल के बारे में देखा था और वर्टिकल सर्कल होता क्या था कि एक, अ, कोई स्ट्रिंग है, उसके थ्रू अगर हम, अ, कोई बॉब को अगर अटैच कर रखें और वो, अ, वर्टिकल सर्कल में इसको रिवॉल्व कर रहे हैं, तो उसके वेरियस पॉइंट पर उसके टेंशन क्या होते थे, उसका वेलोसिटी क्या होता था, लूपिंग द लूप का कंडीशन क्या होता था, ये सब हमने कॉन्सेप्ट को देखा था। फिर उसके बाद हमने कुछ क्वेश्चंस उसके आगे किए थे। तो आ जाइए उसी के आगे हम उस क्वेश्चंस को और आगे बढ़ाते हैं। तो अब तक के लेक्चर में ये सारे क्वेश्चंस जो पास हो रहे हैं उस पर भी आप नज़र रखते रहिए। तो ये सब क्वेश्चंस आपने पीछे कर रखे थे। वर्टिकल सर्कल के जो थे यहाँ से कुछ ये क्वेश्चन हमने स्प्रिंग वाला भी किया था लास्ट में। और उसके बाद a particle is suspended the fixed point, starting, uh, string length is 5 meter is projected from the equilibrium position with such a velocity that string slacks after the particle has reached the height at a height of 8 meter above the lowest point. Find the velocity of the particle just before the string is slackened. Find also what the height particle is raised further. तो आ जाइए बच्चों, यहाँ से स्टार्ट करते हैं इस क्वेश्चन को। आ, इस विजुअल है ना सारा, हाँ ठीक है। तो कह रहा है कि particle is suspended from the fixed point, यहाँ से फिक्स्ड पॉइंट पर है, ऐसे ये फिक्स है, और उसमें क्या करें कि string is slackened after the particle has reached to the height 8 metre, और इसका 5 मीटर का ये है और हाइट कुछ ऐसा गेन कर रहा होगा। तो मान लीजिए कि यहाँ पर स्लैकन होना स्टार्ट हो जा रहा है और ये हाइट इनका 3 मीटर है जब ऐसा हो रहा है तो, ठीक है, ऐसा। तो ये मतलब कि आप इसको ऐसे भी समझ सकते हैं, मतलब कि अभी तो मैं इसको वर्टिकल सर्कल में ही भेज देता हूँ ऐसा, और जब ऐसा कुछ हो रहा होगा, जब ग्राउंड से वो कुछ 8 मीटर के हाइट पर है, 8 मीटर के हाइट पर है, तब वो स्लैकन हो जा रहा है, मतलब उसका टेंशन हमारा, आ, कुछ, आ, जीरो हो जाएगा। स्लैक करना मतलब टेंशन जीरो हो जा रहा है, और ये वाला हाइट हमारा 3 मीटर होगा। तो अगर वर्टिकल से इसका दिया ट्रायंगल, अ, सर्कल थोड़ा ठीक परफेक्ट नहीं बना है तो इसलिए वो ज़्यादा कम लग रहा होगा, तो मतलब ये, अ, क्या कहते हैं स्केल्ड डायग्राम नहीं है। तो ये थीटा होगा, तो ये थीटा होगा, ठीक। और ये वाला तो 5 मीटर है फिक्स होगा ना स्ट्रिंग, तो ये कितना हो जाएंगे, ये 4 मीटर हो जाएंगे। तो उससे हमें एंगल का थोड़ा आइडिया लग जाएगा कि एंगल जो हमें चाहिए वो मिलते रहेगा। तो ठीक है, अगर टेंशन वहाँ पर जीरो है तो इसको दूसरे कलर से वहाँ पर फिगर आउट कर देते हैं कि एम जी का वैल्यू नीचे की तरफ होगा और इसके इसी में एम जी कॉस थीटा। तो इक्वेशन जब हम लोग लिखेंगे बच्चों, T plus M G cos theta equal to net force जो लग रहा होगा उसको M V square by L, T तो जीरो है तो यहाँ से कितना हो जाएगा M G cos theta equal to M V square by L. M से एम कैंसिल हो जाएगा तो वी का वैल्यू कितना हो जाएगा अंडर रूट, हमें चाहिए क्या वहाँ से कि just before find the velocity of the particle just after the string is slacken, ठीक, तो फिर आ गया L G L G cos theta. और कॉस थीटा का वैल्यू हमारा कितना है बच्चों, आ, ठीक है, तो जस्ट बिफोर द हो रहा तो L G cos theta, cos theta का वैल्यू आप यहाँ से बोल सकते हैं क्या is theta, so this thing is equal to three by five, तो थ्री बाई फाइव, तो और एल का वैल्यू फाइव गिवन ही है और यहाँ जी से वैल्यू दस है, तो फाइव से फाइव कैंसिल हुआ तो अंडर रूट थर्टी आ गया मीटर पर सेकंड। लगता है हमने पीछे भी इसको कर रखा है तो कोई बात नहीं, अभी इसको एक बार और देख लीजिए। तो थर्टी का अगर रूट अगर हम निकालेंगे तो कुछ five point, five point three, five point four कह दीजिए ऐसा, five point four metre per second. ठीक है, हाँ ये लगता है क्वेश्चन अभी ध्यान आ रहा है कि इसको बता दिया था, तो खैर एक बार और देख लीजिए। इसमें फिर क्या होगा कि जब थर्टी मीटर के पास स्लैक होगा तो कंप्लीट सर्कल नहीं करेगा, फिर वहाँ पर क्या होगा कि वो वेलोसिटी इसका कुछ ऐसे जा रहा होगा। अगर यहाँ से देखेंगे तो ये भी, ये मतलब कि थीटा से प्रोजेक्ट हो रहा होगा, तो वहाँ से क्या होगा कि कुछ उसके बाद ये प्रोजेक्टाइल मोशन ऐसे फॉल डाउन करेगा। ठीक है, तो ये हाइट कुछ वर्टिकल हाइट हमें अब निकालना होगा, तो उसका वर्टिकल हाइट जानने के लिए प्रोजेक्टाइल में एच मैक्स के लिए जाएंगे। तो एच मैक्स का फॉर्मूला क्या होता था बच्चों, U square sine square theta over two G. तो यू का वैल्यू कितना है, यू स्क्वायर का वैल्यू हमें रेडीमेड है तो थर्टी ले लेंगे, और साइन थीटा का वैल्यू सामने कितना हो जाएगा फोर बाई फाइव, तो nine by sorry sixteen by twenty five हो जाएगा, क्योंकि साइन थीटा ये हुआ तो फोर और बाई फाइव का होगा, टू जी इंटू दस, तो जीरो से जीरो गया, यहाँ से हो गया एट, तो कितना हो गया twenty four by twenty five. जब इसको आप निकालते हैं तो zero point nine six metre आता है। ठीक है, तो, तो ये हमारा क्वेश्चन निकल कर आया zero point nine six metre. ठीक है, अब आ जाइए इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं।
इसमें है कह रहा है कि heavy particle is hanging from the fixed point by the light inextensible string of length is projected horizontally with the speed under root GL. Find the speed of the particle at an inclination of the string, the vertical at the instant of motion when the tension of the string equal to the weight of the particle. ठीक है, देखो इसको हम लोग दो तरीके से कर सकते हैं। जैसे पिछले क्वेश्चन में आपको सिखाया था कि इसमें टेंशन का वैल्यू क्या होता था इन जनरल पॉइंट, और टी का वैल्यू जीरो होता था, और वेलोसिटी का इन जनरल वैल्यू निकाला था। तो मैं बच्चों को इनकरेज कर रहा हूँ कि आप जाओ वहाँ पर, या जो आपने सीखा होगा उस हिसाब से भी लगाइए, और आपको यहाँ पर दूसरा फ्लेवर और दिखा देता हूँ। यहाँ पर work energy थ्योरम वाला, जैसे मान लीजिए कि एक ऐसा है और इसको टक से कुछ दिया v equal to under root G L, ऐसा। तो a heavy particle hanging from the fixed point, a light extensible string length L मान लीजिए is projected horizontally with speed u. Find the speed of the particle at inclination of the string of the vertical, uh, to the vertical at instant when the motion when the tension in the string equal to the weight of the particle. तो मतलब कुछ यहाँ पर आया होगा पार्टिकल वर्टिकल में, टेंशन तभी उसका equal to weight of the zero. ठीक है, तो अभी हम इसका, अ, एम जी डाउनवर्ड होगा क्या? बिल्कुल होगा, और यहाँ से एम जी कॉस थीटा होगा, ये चीज़ एम जी कॉस थीटा होगा, और ये थीटा तो ये भी थीटा हो जाएगा बच्चों। ठीक है, और यहाँ से इसका लेंथ एल है तो ये वाला लेंथ कितना हो जाएगा, एल कॉस थीटा, ऐसा। तो अगर हम उससे देखे जाए, देखें कि मतलब कि डायनेमिक्स से के वाइज देखें कि वहाँ पर फोर्स क्या हो रहा है, तो फोर्स का वैल्यू कितना हो जाएगा, T plus M G cos theta equal to M V square over L, ये वेलोसिटी होगा। तो फाइंड स्पीड हमें v चाहिए ही चाहिए, और t का वैल्यू समय कितना है, आ, कुछ हमारे पास एम जी वो बोल रहे हैं, तो M G cos theta equal to M V square over L. ठीक है, उसमें लेकिन कॉस थीटा का वैल्यू पता नहीं है, तो इस कॉस थीटा को वैल्यू को पकड़ के लेकर आते हैं। तो दूसरा जो हम लगा दें conservation of energy कि इनिशियल कितना था यहाँ पर, इसी पॉइंट पर इसको potential energy को रेफरेंस पॉइंट मान लेते हैं, potential energy यहाँ से जीरो होगा, तो इसका काइनेटिक energy कितना हो जाएगा बच्चों, one by two M under root G L का स्क्वायर, तो जी एल हो जाएगा। एक तो ये हो गया बात हाफ एम वी स्क्वायर। दूसरा कि इसके अंदर, अ, Potential energy तो शून्य है। ये दो चीज़ें आपको समझ में आया होगा, मैं इधर से दिखा दूँ कि F, half M G L मतलब कि इसका ये जो है काइनेटिक energy है। क्यों? क्योंकि वेलोसिटी कितना दे रखा था, अंडर रूट जी एल, तो जब उसका आप स्क्वायर करेंगे तो one by two M G L हो जाएगा, पोटेंशियल शून्य है। जब उस पॉइंट पे जा रहा है तो कुछ उसका वेलोसिटी कितना है, हाफ एम वी स्क्वायर, ठीक है, क्योंकि वो रुकता रह-, रुक तो रहा नहीं है उस समय, टेंशन उसका एम जी है और साथ ही साथ उसका potential energy कितना हो जाएगा बच्चों, एम जी, ये वाला देखो अभी इतना यहाँ से यहाँ तक का आपका एल है और इसको यहाँ से ग्राउंड से जब देखेंगे तो कितना हो जाएगा distance, L plus L cos theta. तो यहाँ से एल को कॉमन ले लें, वन प्लस कॉस थीटा, ऐसा हो जाएगा क्या? तो थोड़ा सा उसको उधर देखना चाहिए था, M G L one plus cos theta ऐसा। तो आप यहाँ से one by two M G L zero के इक्वल तो है ही है, equal to one by two, इसको पास पास और लिख दे रहे हैं, half M V square plus M G L one plus cos theta ऐसा। तो अब इसको आपको करने के लिए तो इसको इधर ही लेकर आ जाते हैं, क्योंकि हमें तो कॉस थीटा और वी स्क्वायर में कुछ ऐसा रिलेशन यहाँ पर, अ, रखना ही है, मतलब एम जी कॉस थीटा का वैल्यू एक तरीके से हमें देखना है, अ, कि वी स्क्वायर का वैल्यू क्या होगा। तो इधर टर्म वहाँ से कैंसिल कर दे, खाली वी वी में अगर आ जाए तो बात बन जाएगा क्या? मतलब मैं क्या कर रहा हूँ कि अच्छा एक काम कर लेते हैं, कितना सोचना क्या, M by two M by two को हटाओ, एम यहाँ से हमारा टू मिल गया, ठीक है बच्चों। तो यहाँ से कितना हो गया, G L equal to V square plus G L, अच्छा टू जी एल है, two G L one plus cos theta, ऐसा मिलेगा क्या ये चीज़। तो वहाँ से हम, तो एक बार दो बार इक्वेशन सॉल्व करना पड़ेगा फिर। उसमें क्या होगा कि G L equal to V square plus, या तो वी स्क्वायर का वैल्यू रख ले, एक तो ये है हमारे पास ऑप्शन है, और कॉस थीटा, मतलब दो इक्वेशन दो अननोन टाइप की चीज़ें हैं। तो आज ये अगले पेज पे इसको दिखा देते हैं। यहाँ पर इक्वेशन ये पहला क्या था, it is M G plus M G cos theta, M G plus M G cos theta equal to M V square by L, एक तो ये है, और इसके ठीक पैरेलल में दूसरा वाला ये जो अभी लेकर आए थे, G L equal to V square, G L equal to V square plus Two G L cos theta, two G L one plus cos theta. ये देखिए यहाँ से ये चीज़ आपका ये है two G L cos theta ये वाला और इक्वेशन नंबर वन और इक्वेशन नंबर टू, तो इन दोनों के हेल्प से हमें उसको बताना है। तो चलिए तो काम पे लग जाए। तो एम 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 हटा देते हैं, ठीक, और उसमें आप जी का वैल्यू बचा तो, तो वी स्क्वायर बाई एल का ही वैल्यू निकालने निकाले तो यहाँ से जी एल और ये वाला माइनस मतलब ये जी एल है, माइनस टू जी एल इधर से आ जाएगा और minus two G L cos theta आ जाएगा इक्वल टू वी स्क्वायर। तो यहाँ से G L G L cancel हुआ तो कितना हो गया माइनस जी एल और minus two G L cos theta. अगर माइनस अगर कॉमन लेंगे तो प्लस आ जाएगा वी स्क्वायर का वैल्यू। तो यहाँ पे वैल्यू पुट कर देते हैं G plus G cos theta equal to V square के जगह पे minus G L plus two G L cos theta upon L. तो एल से एल एल पूरा हटा देते हैं, ठीक है। तो उसमें, तो उसमें क्या होगा कि माइनस जी इधर आकर प्लस जी, या जी हर जगह है तो इनको भी हटा ही लिया जाए। तो क्या बचा हमारे पास, one plus cos theta equal to minus one और माइनस टू कॉस थीटा ऐसा। तो कितना हो गया three cos theta equal to, अब उस साइड कर दीजिए इसको टू, तो कॉस थीटा का वैल्यू कितना आ गया बच्चों, टू बाई थ्री। तो ये जितना हमने इसको किया, इतना मेहनत किया ना इसमें, अलजेब्रा वाइज क्या हुआ ऐसा हुआ। अब जो बच्चे टेंशन वाले, जो मैंने आपको पिछले लेक्चर में जो सिखाया था कि टेंशन का इन जनरल वैल्यू क्या था, अगर वहाँ से करेंगे तो चुटकी बजाते आ जाएगा। यहाँ पर क्या था कि हमें अलजेब्रा में, अ, समय थोड़ा देना पड़ा कि कॉस थीटा का वैल्यू अभी भी आया नहीं है, अभी भी हमें वी के पास जाना पड़ेगा। कहीं भी आप इक्वेशन अब पुट कर सकते हैं वी के लिए, तो वह हमें ईजी से ईजिली हमें दे देगा। तो मान लीजिए कि अगर हम, अ, कुछ वहाँ भी पुट कर देते हैं। हम्म, एक चीज़ और है बच्चों कि यहाँ से क्या हुआ कि माइनस टू कॉस थीटा इधर से आया तो इधर जाकर कितना हो जाएगा माइनस टू ना, तो कॉस थीटा का value minus two by three ना कि प्लस टू बाई थ्री। तो अब वहाँ से जब इसका वैल्यू पुट करेंगे जी के जगह पे, अ, कॉस थीटा के जगह पे, तो g minus two by three g ऐसा होगा। यहाँ पर एक कैलकुलेशन एरर था, वो देख समझ लीजिएगा कि कॉस थीटा को इधर लेकर आए, थ्री कॉस थीटा, वन को उधर लेकर गए तो माइनस माइनस वन तो माइनस टू हो गया, तो टू बाई थ्री निगेटिव वो दिखा रहा है कि एक्यूट एंगल होगा वहाँ पर। तो यहाँ से इसका वैल्यू कितना हो जाएगा वी स्क्वायर ओवर एल, तो one minus two by three one by three, तो यहाँ से हम वी स्क्वायर का वैल्यू कितना ले लेंगे Equal to G L by three. तो वी का वैल्यू कितना हो जाएगा बच्चों, under root G L over three. तो ये आपका इस क्वेश्चन का आंसर था। ठीक है, आप चाहें तो इसको work energy थ्योरम से मेथड से इसको आप नोट डाउन कर लीजिए, क्योंकि आपको तो उस तरह टेंशन वाले में पूरे डिटेल में समझाया हूँ, तो आप वहाँ से भी जाकर देख सकते हैं। हम्म, इसके बाद इसको लिख लीजिए। ठीक है, अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। ये कह रहे हैं कि ball is attached to a horizontal cord of a length L whose the other end is fixed. If the ball is released, what will be its speed at the lowest point of its path? The ball is attached to the horizontal cord of length L whose the other end is fixed. If the ball is released, uh, what will be the lowest point of the speed? A page is the located at a distance h, directly h होना चाहिए, h is visible है, पता ही नहीं चला, h अब पता चला, यहाँ पर मिसिंग था। Distance h directly below to the point of attachment of the cord. If h is equal to 0.75 L, what will be the speed of ball when it is reaches to the top of the circle path about the page? देखो बच्चों, यहाँ पे हुआ क्या कि इसमें बोला नहीं है, ball is attached to the horizontal cord. अच्छा, हॉरिजॉन्टल कॉर्ड बोल ही दिया है, ठीक है, मुझे लगा कि ऐसा नहीं है। ये ऐसा कोई कॉर्ड स्ट्रिंग जैसा मान लीजिए, और इसको ऐसा करके छोड़ दिया। तो जब छोड़ दिया तो यहाँ पर इसके लिए रुको, एक कॉर्ड एक हवा में, एक मतलब पेज हवा में देना, मतलब पेज का मतलब एक लकड़ी का कुछ, आ, मतलब लोहे का कुछ होगा ऐसा, एक यहाँ पर है जो एच हाइट बिलो है। तो जब ये स्ट्रिंग जब यहाँ से यहाँ पर आएगा, यहाँ से यहाँ पर आएगा, यहाँ से देखिए, तो जब यहाँ से एक और डाल ही देते हैं इस तरह का, इस तरह का बच्चों देखो, तो यहाँ से जब यहाँ पर आएगा कुछ ऐसा पाथ फॉलो करते हुए आएगा डिफरेंट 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 पॉइंट पर। तो जब इस पॉइंट पर जब वो आ रहा है, यहाँ पर आ रहा है, तो पूछा जा रहा है कि हमसे उसका लोएस्ट पॉइंट पर कुछ a peg is the located at distance h, ठीक है। So what will be the speed of the lowest point पर इसका वेलोसिटी चाहिए। तो ये तो बहुत आसानी सा है कि उसका अगर स्ट्रिंग का लेंथ अगर एल है, एल, तो यहाँ से यहाँ तक तो एल ही है, यही है ना। तो जब ये नीचे की तरफ आएगा तो स्पीड गेन करेगा। तो work energy थ्योरम लगाने से इससे अच्छा तरीका क्या हो सकता है, तो अगर पॉइंट इसको मैं ए बोल दूं और इनको मैं बी बोल दूं, तो यहाँ से हम energy कंजर्वेशन ए और बी पे लगाएं तो वहाँ पर potential energy कितना है M G L, kinetic energy कितना है शून्य। इस पॉइंट पे जब आ रहा है तो one by two M V square, और यहाँ पर potential energy, इसका रेफरेंस लाइन यही ले लीजिए, potential energy इस शून्य है तो potential energy शून्य हो जाएगा। तो एम से एम में कैंसिल हुआ तो वी का वैल्यू कितना हो गया under root two G L, इसको उधर भेजेंगे तो under root two G L. ये तो इसका हिसाब किताब हो गया। अब क्या हुआ बच्चों, जब यहाँ पर ये आया कौन, ये जो स्ट्रिंग था या इसको कॉर्ड कह लीजिए, तो जब जैसे ही इससे आएगा तो ये क्या करेगा कि इसको यहीं पर हिंड्रेंस कर देगा और फिर ये नया सर्कल में ऐसे घूमेगा, ये पूछ रहे हो। तो इसके लिए इनिशियल वेलोसिटी तो ये जितना था यही हो जाएगा। कह रहा कि जब यहाँ पर टॉप मोस्ट पॉइंट पे पहुँच रहा है तब उसका वेलोसिटी क्या है, इस क्वेश्चन का ही मतलब था। ये पेज जो बीच में डाला हुआ है ना, लोहे का कुछ है, तो अब स्ट्रिंग होगा तो यहाँ पर ऐसे लगेगा और लगने के बाद मतलब वहाँ से उसी के अबाउट घूमने लगेगा पेज। तो इसका पूरा लेंथ एल है और एच, तो यहाँ से डिस्टेंस कितना हो जाएगा बच्चों, एल माइनस एच, यही होगा। एल माइनस एच रेडियस से उसमें घूमेगा। तो हमें यहाँ का वेलोसिटी पता है, अभी अभी जो निकाले थे under root two G L, और वहाँ का पूछ रहा है, वहाँ का मतलब सी पॉइंट इसको नाम दे देते हैं सी पर। तो energy कंजर्वेशन अगर बी और सी पर लगाया जाए तो one by two M V का वैल्यू कितना है under root two G L, तो under root two G L का स्क्वायर, तो ऐसा हो गया। Potential energy वहाँ पर शून्य है ही है, वहाँ पर वेलोसिटी पूछा जा रहा है one by two M V square कह लेते हैं। ये चीज़ दिख रहा है क्या, यहाँ से मैं बोल रहा हूँ कि one by two M G L B point पर इसका energy उसके पास कितना है, केवल वो मोशन में है तो मतलब काइनेटिक energy है, और यहाँ पर एक ग्राउंड पर है, या सॉरी ये जो रेफरेंस लेवल इसी को मान रखें तो potential energy वहाँ का शून्य है, तो वो तो शून्य ले लिया। एक तो ये बात हो गया हमारा, ठीक है। अब क्या करते हैं कि अच्छा, और साथ ही साथ जब ऊपर की तरफ उठ रहा है तो वो we velocity पर वही सी पॉइंट के लिए निकालना है हमें कि हाईएस्ट पॉइंट पर क्या होगा, और उस समय वो potential energy भी तो कुछ इस वाले से गेन कर रहा है हाइट उस पर, तो उसका energy potential energy कितना हो जाएगा बच्चों, एम जी और उसका diameter L plus L minus H है, तो डायमीटर कितना हो जाएगा, टू एल माइनस एच, तो two times of L minus H, ऐसा ये दिखा। तो इसको हमें सॉल्व करके उसका वैल्यू लेकर आना है, तो काम पे लगते हैं फिर से। एम एम टू से टू कैंसिल हुआ और एम पूरा एक गायब हो गया, तो वहाँ से क्या बचा बच्चों, जी एल, और एच का वैल्यू कुछ हमें दे रखा है जीरो पॉइंट थ्री फोर, तो ठीक है यहाँ पे कुछ लिखे उसको, तो यहीं पे चलो लिख लेते हैं। तो टू से टू गया, तो यहाँ से क्या बचा है, जी एल बचा, और यहाँ से वी स्क्वायर ओवर टू बचा ये चीज़, और यहाँ से एल के एच के जगह पे zero point seven five L है, तो one minus zero point seven five कितना हो जाएगा, zero point two five L minus H. देखो एल का वैल्यू एल है और एच का value zero point seven five L है, तो कितना आ गया, zero point two five L आ गया ना, और उसको टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो गया, जीरो पॉइंट फाइव एल, तो इसके जगह पे जीरो पॉइंट फाइव एल हो गया। जीरो पॉइंट फाइव एल का मतलब जी एल बाई टू, तो यहाँ पर आ गया आपका जी एल बाई टू, ठीक है। अब ये जी एल है और यहाँ पर जी एल बाई टू है, तो इधर आकर कितना हो जाएगा, जी एल बाई टू ही बचेगा। तो उस चीज़ को यहाँ पे ऐसा लिख दे रहा हूँ यहाँ से कि जी एल बाई टू बचा और यहाँ से कितना हो गया है, वी स्क्वायर बाई टू, तो टू से टू कैंसिल हो गया, तो वी का वैल्यू कितना हो गया बच्चों, V equal to under root G L. तो इस पार्ट का आंसर हो गया आपका, वी का value under root G L, ठीक है। तो ये क्वेश्चन काफ़ी बेसिक है समझने के लिए, तो इसको आप नोट डाउन कर सकते हैं, ठीक है। अब आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। कह रहा है कि an automobile is tumble dryer has a 0.65 metre diameter basket that rotate about the horizontal axis, ठीक है, मतलब कुछ इस तरह का होगा बच्चों, हॉरिजॉन्टल एक्सिस में ऐसा कुछ कर रहा होगा, या हॉरिजॉन्टल एक्सिस है, ठीक है, मतलब ये हॉरिजॉन्टल एक्सिस कैसे भी बना सकते हैं कि ऊपर से ऐसा, सामने से दिखा देता हूँ मैं ऐसा, उसका एक्सिस कुछ है हॉरिजॉन्टल, इसको बोल रहा है। मतलब ड्रायर आप जानते हैं ना अपने उसमें जो वॉशिंग मशीन वाला जो टॉप लोड वाला होता है, वो ऐसा ही कुछ है। As a basket turn the cloth fall away from the basket edge of the tumble, या फ्रंट लोड वाला जो है वैसा भी ले सकते हैं ना, वैसा ही है वो। The cloth is fall away from the basket edge and the tumble cover if the cloth is fall away from the basket at the point of 60 degree from the vertical. What is the rate of rotation of the dryer drum? ये घूम कैसे रहा होगा? तो कह रहा है कि basket 60 degree from the vertical, तो यहाँ पर से चला होगा बेचारा वो, कौन, कपड़ा उसमें जो होगा, automobile tumble dryer of this is rotate about the horizontal axis as the basket turn, the cloth is fall away from the basket edge and the tumble tumble over. वो ऐसे जा रहा है, गिर रहा है, फिर उस पर आ रहा है, गिर रहा है, यही हो रहा है। तो जब वो सिक्सटी डिग्री बना रहा है यहाँ से वर्टिकल से, तब वो गिर जा रहा है, कॉन्टैक्ट उनका छूट जा रहा है। तो हमें क्या बताना है वहाँ से, if the cloth fall away from the tumble at a point of sixty degree from the vertical, what is the rate of the rotation of the dryer drum. ठीक है, तो इसमें अगर वो आ रहा होगा तो इसमें आप कह सकते हैं कि नॉर्मल फोर्स अंदर की तरफ एम जी, इसकी तरफ यहाँ से, तो M G cos theta A theta तो ए भी थीटा हो जाएगा, तो एम जी कॉस थीटा हो जाएगा और एम ओमेगा स्क्वायर आर बाहर की तरफ उसको पुश कर रहा होगा, यही होगा। तो वहाँ से साथ छूटा उनका, तो M G cos theta equal to M omega square R. हमें यही निकालना है, रेट ऑफ रोटेशन मतलब फ्रीक्वेंसी एक तरीके से बताना है। ठीक है, तो एम से तो एम हटा ही सकते हैं इसका, और कॉस थीटा का वैल्यू कितना है, जी बाई टू हो जाएगा, और रेडियस कितना है, अच्छा सब कुछ तो गिवन है, तो फिर प्रॉब्लम क्या था इस क्वेश्चन में। ठीक है, कुछ नहीं प्रॉब्लम है बच्चों। कॉस सिक्सटी का वैल्यू हाफ ले लिया था, आर का वैल्यू है zero point six five by two, because it is diameter है ना, ये डायामीटर है, तो zero point six five by two ये कैंसिल हो गया, इसका अंडर रूट हो गया ओमेगा। ठीक है, तो हाँ ठीक है, फिर वहाँ से आपका काम बन जाएगा। तो जी का वैल्यू हमारा टेन अगर लेते हैं तो six point five, six point five का रूट कितना हो जाएगा बच्चों, फाइव का होता है टू पॉइंट थ्री, सिक्स का अगर देखेंगे तो सिक्स पॉइंट फाइव ऐसे बोला है तो सिक्स का स्क्वायर सोचिए, सिक्स ट्वेंटी फाइव होता तो टू, टू पॉइंट फाइव होता, तो सिक्स पॉइंट फाइव से भी थोड़ा ज़्यादा है, तो इसका मतलब कुछ हम ट्वेंटी सिक्स के पास चले जाए। ठीक है, तो टू पॉइंट सिक्स बोल देते हैं रेड पर सेकेंड, ये हमारा ओमेगा आ गया। लेकिन ओमेगा इक्वल टू कितना होता है, टू पाई एफ, तो फ्रीक्वेंसी निकालना है तो ओमेगा बाई टू पाई कर लीजिए, तो two point six upon two pi कर करेंगे तो कुछ जितना वैल्यू होगा यहीं पे छोड़ देते हैं, रिवोल्यूशन पर सेकेंड। तो इसको आप नोट डाउन कर लीजिए। ठीक है।
ठीक है, इसको लिख लिया। अब आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। इसमें कह रहा है कि smooth circular tube is held vertical position. ठीक है, सर्कुलर ट्यूब है, वर्टिकल पोजीशन में उसको रखा हुआ है। A small ball which is free to inside of the tube is held stationary at the highest point in the tube. तो एक मतलब इस तरह का होगा कुछ बच्चों, या रुको फिगर तो है हमारे पास ना, तो इनको अच्छे से दिखाया जाए। ऐसा ये विजिबल है और इसी के अंदर एक ऐसा, लेकिन एक ऐसा ट्यूब है, चलो ठीक है, ऐसा बना लिया। तो एक मतलब ट्यूब इस तरह का है और इसके अंदर कोई बॉल फंसा हुआ है और बॉल वो घूम रहा है, इसका सेंटर यहाँ पर होगा। यही बोला है कि smooth circular tube is held up vertical position, a small ball is which is free to slide inside the tube is held stationary at the highest position in the tube. If the ball is the slightly displaced from the position of rest, so that the force exerted by the ball on the wall of the tube is given by mg 3 cos theta minus 2. ठीक है, तो, तो so that the force exerted by the wall on the wall. तो बेसिकली बच्चों क्या होगा कि यहाँ पर कुछ एट एंगल जब थीटा बना रहा हो होगा, वो क्वेश्चन में मेंशन है slightly from the position so that the, the force exerted by the ball or the wall given that, and where m is the mass of the ball and theta is the angular displacement from the highest point. Theta है not O, angular displacement from the highest point. यहाँ से अगर हो रहा होगा तो up to what value of the theta, uh, this result will be the remain valid. तो पूछा जाएगा कि कहाँ से कहाँ तक हो रहा है। तो खैर यहाँ से हम देखें इसका वैल्यू, अगर बॉल अगर होगा, वॉल से अगर लगा रहा होगा तो एम जी डाउनवर्ड लग रहा होगा, और इसका नॉर्मल फोर्स इस बार क्योंकि कांटेक्ट इधर की तरफ है तो नॉर्मल फोर्स ऐसे लग रहा होगा, ठीक है, बाहर की तरफ कि ये फोर्स उसे वॉल कितना लगा रहा होगा, और एम जी डाउनवर्ड, तो ये थीटा तो ये थीटा, तो यहाँ से हम बोल सकते हैं कि एम जी कॉस थीटा ऐसा होगा क्या। तो यहाँ से हम बोल सकते हैं क्या कि N minus M G cos theta, sorry M G cos theta minus N ना, बिकॉज कि वो अंदर की तरफ है, तो M g cos theta minus N equal to M v square over L. अगर उसका रेडियस के बारे में कुछ बता रखा है क्या? The ball which is the free to inside the held stationary at the highest point of the tube नहीं है तो कुछ रेडियस आर ले लेते हैं, ठीक, ए आर ले लिया, M g cos theta minus N. तो अब देखिए बच्चों कि ये थीटा जब होगा और ये आर रेडियस पर है तो यहाँ से जो आप ये चीज़ इसको पहचान रहे होंगे, ऐसा बन रहा होगा वो, डिस्टेंस तो उतना ही होगा, और ये हमारा रेडियस आर है तो ये कितना हो जाएगा सामने से आर कॉस थीटा, ये तो हम जानते हैं, बचपन में सीख लिया था ट्रिग्नोमेट्री वगैरह ये सब करके कि ये आर है तो ये वाला आर कॉस थीटा हो जाएगा, और यहाँ से फिर से वो आर है तो ये डिस्टेंस जो लोअर डाउन हुआ, यहाँ से यहाँ जो लोअर डाउन हुआ, मतलब हमें दूसरा एक वेलोसिटी निकालने के लिए चाहिए होगा, वेलोसिटी हमें नहीं पता ना, तो वेलोसिटी निकालने के लिए चल, चाहिए होगा। तो उस समय वो स्टेशनरी है, रेस्ट पे है, तो काइनेटिक energy उसका शून्य होगा, और potential energy इसी का रेफरेंस पॉइंट यहाँ से ले लेते हैं, ऐसा इसके लिए आ रहा होगा। तो यहाँ पर अगर energy कंजर्वेशन आप लगाएँ तो जीरो होगा, और उसके बाद दो जब वो कितना वो गेन इन potential energy हो रहा है वही वो उसके काइनेटिक energy के इक्वल होगा। तो मैं उसको पूरा नहीं लिखता हूँ, खाली potential energy से काम चला लेता हूँ चेंज इन के लिए। तो यहाँ से कितना होगा, नीचे की तरफ आ रहा होगा तो R minus R cos theta, तो M g R one minus cos theta ऐसा, और ये जितना भी सब गेन हो रहा होगा काइनेटिक energy में one by two M V square ऐसा। तो हम यहाँ से एम से, अच्छा एम से M M V square by R का रेडीमेड वैल्यू ले लें, इसको आर से डिवाइड करके ऐसा, और टू को इधर भेज देते हैं। ये समझ में आया वर्किंग? पीछे जाकर एक थोड़ा रिवाइंड करके देख लेना ना कि, अ, आर नीचे चला गया, जो टू इधर था इधर भेज दिया था, two M g into one minus cos theta का वैल्यू और equal to M V square by R आ गया। तो यहाँ से इसका वैल्यू रखते हैं, M g cos theta minus normal force और M V square by R का वैल्यू कितना हो गया, two M g one minus cos theta, ऐसा हो गया M V square by R के लिए। तो इसको आप इधर भेज दीजिए तो कितना हो जाएगा, टू एम जी, हाँ ठीक है, इसको इधर भेज दिया तो ये टू एम जी माइनस है और ये वाला कितना हो जाएगा, two M g minus cos theta. अगर नहीं दिख रहा होगा तो आप ऐसे लिख कर देख लीजिए, two M g minus two M g cos theta.
तो two minus m g cos theta इस साइड में है और एम जी कॉस थीटा पहले से इधर है, तो three m g cos theta हो जाएगा क्या, ये चीज़ इधर आ जाएगा और माइनस टू एम जी इस साइड में आ जाएगा और नॉर्मल फोर्स को उधर भेज दीजिए। तो एन का वैल्यू आपका ये ऐसा आ गया क्या, three m g cos theta minus two m g equal to N. तो नॉर्मल फोर्स को आप जो आपको प्रूफ करना था एम जी कॉमन ले लीजिए वहाँ से, तो क्या मिला three cos theta minus two ऐसा। अब नॉर्मल फोर्स का वैल्यू अगर शून्य होगा तो, तो कॉस थीटा का वैल्यू कितना आ जाएगा टू बाई थ्री। तो पूछा था किसके लिए वो up to what value of the theta the result will be remain valid. तो theta equal to cos theta equal to two by three अगर लेंगे तो उसके लिए रिजल्ट होल्ड करेगा। तो समझ में आया बच्चों आप लोग को ये क्वेश्चन? अच्छा, इसी से रिलेटेड एक और क्वेश्चन रख रखा था मैं आप लोग के लिए। चलो पहले इसको तो सॉल्व कर लो आप, इसको सॉल्व कर लीजिए, ठीक है। हम्म, एक यहाँ पर क्वेश्चन था, स्टार्टिंग में ही एक क्वेश्चन रखा था। ये कह रहा है कि small box of mass m is a kept on fixed smooth sphere of radius r at a position where the radius through the box make an angle 30 degree with the vertical. यहाँ पर बच्चों क्या कहा कि इस क्वेश्चन को यहाँ से फिगर एक आउट कर लेते हैं ऐसा कि 30 डिग्री के पोजीशन पर कोई एक पहले से है आपके पास और स्मूथ है वो फ्रॉम द वर्टिकल, ऐसा कह रहा है। अब क्या बोला, the box is released from the just after, uh, from, uh, the box is released from the position, what will be force exerted by the sphere on the box just after the release. तो ये तो बच्चों आसान है कि कितना कर रहा होगा तो एम जी डाउनवर्ड होगा और यहाँ से नॉर्मल फोर्स बाहर की तरफ लग रहा होगा तो इसका ये वाला कंपोनेंट एम जी कॉस थीटा। तो यहाँ से जो नॉर्मल फोर्स का जो वैल्यू आ जाएगा आपके लिए एम जी कॉस थर्टी, तो कितना हो गया रूट थ्री बाई टू।
M G, ऐसा मिल जाएगा क्या? कितना वो फोर्स एग्जर्ट करेगा जस्ट आफ्टर द रिलीज। तो फर्स्ट पार्ट तो आसान है, root three by two M G आ गया। दूसरे पार्ट में क्या पूछा है, कह रहा है कि find a distance travel by the box before the leave the contact with the sphere. हाँ, ये पॉइंट है आपका। तो मान लीजिए कि कहाँ से ये जब जा रहा होगा ऐसे ऐसे इस तरह से, तो कहीं पर इसका कांटेक्ट छूटा, यही पूछ रहे हैं। तो कांटेक्ट छूटने से पहले कितना चला ये चाहिए। तो मान लीजिए कि इसको मान लीजिए थीटा, यही ना, इसे बना रहा होगा। तो इसमें अभी हम अगर डायनेमिक्स देखें उसका, तो उसमें क्या होगा, अगर नॉर्मल फोर्स तो छूट गया होगा, मतलब अगर लिखते भी उसका, अ, लॉज ऑफ मोशन से M G cos theta minus normal force equal to M V square over R, radius अगर आर है तो यही होगा। तो एक चीज़ तो नॉर्मल फोर्स का वैल्यू जीरो है, हो गया। तो हमसे पूछ रहा है कि कितना एंगल चलेगा, मतलब एक तरह से कैसे थीटा हमें चाहिए कि थीटा कितना हुआ। थीटा होगा तब हम निकाल लेंगे उसका वैल्यू, तो पहले थीटा निकालते हैं। और M V square by R का वैल्यू क्या होगा, तो energy कंजर्वेशन के पास चले, वो हमें फटाफट दे देगा। तो यहाँ से जो डिस्टेंस है, अ, और यहाँ का जो डिस्टेंस है ये चाहिए हमें, क्योंकि potential energy इतना रिलीज हुआ होगा वही वेलोसिटी दिया हो, दिया होगा। क्योंकि क्वेश्चन में क्या मेंशन है, क्वेश्चन में मेंशन है कि बॉल जो ये स्मूथ सरफेस है वहाँ पर स्मूथ सरफेस है तो फिक्स किया होगा, तो मतलब ठोक बजा के बोल रहा है कि इट इज स्टेशनरी, तो काइनेटिक energy तो कोई होगा नहीं उनके पास। When the moment it is slide and, uh, slide and after some time this is the, uh, their contact will be leave from the this surface, then normal force will be zero, then having some energy, having some velocity, so it means is potential energy is lower down to converted to kinetic energy. So what will be the, uh, potential energy will release from here? So you can say that mg, uh, ये वाला जो एंगल बना रहा था 30 डिग्री, तो यहाँ से आपका, हाँ, आप इसको यहाँ से ऐसा बोल सकते हैं कि ये जो पहला वाला जो मैं बना रहा हूँ कि इस ट्रायंगल के लिए अगर आप समझिए कि ये जब 30 डिग्री का जब बना रहा होगा तो उस समय कितना होगा, आर कॉस 30, ठीक। और जब यहाँ से एंगल लो थीटा बना रहा होगा तो इसके लिए है ना, हाँ थीटा बना रहा होगा तो इसके लिए है, तो ये वाला एंगल कितना हो जाएगा उसके लिए बच्चों, आर कॉस थीटा। तो यहाँ से लेकर यहाँ तक आर कॉस थीटा है और ये है हमारा आर, आर कॉस थर्टी है और ये हमारा आर कॉस थर्टी है, A R, sorry, A R cos thirty है ऊपर वाला, जब मतलब एट अ मोमेंट जब इनिशियली था तो किस हाइट पर होगा, अगर सेंटर से देखें तो आर कॉस थर्टी, और जब ये थीटा बना रहा होगा तो कितना होगा आर कॉस थीटा, तो उन दोनों का डिफरेंस कितना होगा, एम जी आर को कॉमन ले लेते हैं तो cos thirty minus cos theta यही होगा, जिनको नहीं समझ में आया उनके लिए लिख देता हूँ एम जी, और डिस्टेंस के जगह पे पूरा लिख देता हूँ कि ये डिस्टेंस कितना हो गया होगा आर कॉस थर्टी, मतलब यहाँ पर ये डिस्टेंस था ओरिजिनली, अब इतना आ गया तो change in potential energy R cos theta हो गया। आर कॉमन लेने के बाद यही potential energy रिलीज किया होगा, potential energy जो लोअर डाउन हुआ होगा वो किसमें कन्वर्ट हो गया, काइनेटिक energy में, तो one by two M V square, तो एम से एम अपने घर चले गए, बाकी का तो आप, अ, हिसाब किताब लगा सकते हैं। अच्छा, एम का वैल्यू रेडीमेड वैल्यू है तो उसको कैंसिल नहीं करते हैं, लेकर उसको आते हैं। तो इसको क्या करिए बच्चों, जो वहाँ पर आपको पीछे बताया था, इस आर को नीचे की तरफ भेज दीजिए और इस हाफ को यहाँ पर भेज दीजिए। तो M V square by R का रेडीमेड वैल्यू कितना मिल गया, two M G cos thirty minus cos theta. तो यहाँ पर अगर रखेंगे M G cos theta equal to M V square R के जगह पे ये वैल्यू कॉस थर्टी का value root three by two होगा माइनस कॉस थीटा, तो two M G root three by two minus cos theta. तो यहाँ से हमें कॉस थीटा निकालना है, तो minus two M G cos theta होगा तो इधर आकर कितना हो जाएगा three M G cos theta, ठीक है। और ये टू से टू कैंसिल होगा तो कितना हो जाएगा एम जी रूट थ्री, तो एम जी अपनी अपने घर चले गए, तो कॉस थीटा का वैल्यू कितना आ गया, वहाँ से अगर आप देखेंगे तो कॉस थीटा का वैल्यू आ जाएगा root three, sorry root three तो कभी हो नहीं सकता ना कॉस का वैल्यू बच्चों, क्यों, क्योंकि एक से ज़्यादा है तो कभी नहीं होगा। तो कॉस थीटा का वैल्यू वहाँ से रूट थ्री बाई थ्री है तो वन बाई रूट थ्री, तो इसका वैल्यू अगर आप देखेंगे थीटा का तो कुछ फिफ्टी फाइव डिग्री आता है, करके आप देखना। तो ये यहाँ से थीटा का वैल्यू फिफ्टी फाइव डिग्री हुआ, पहले थर्टी डिग्री था, तो ये जो मैं आपको सैडेड लाइन से बनाया हुआ है तो ये एंगल कितना हुआ ट्वेंटी फाइव डिग्री, पहले फिफ्टी फाइव मतलब पहले थर्टी था अब फिफ्टी फाइव हो गया, तो डिफरेंस दोनों के बीच का कितना आया इस ट्वेंटी फाइव डिग्री, तो वहाँ से हम बोल सकते हैं। तो यहाँ से जो हम आर्क लेंगे और हमसे पूछा है कि कितना डिस्टेंस चलने के बाद गिरा है, क्वेश्चन में यही पूछा है ना। देखिए क्या बोला कि find a distance travelled by the box before leave the contact with the sphere.
तो कितना चला है, तो हम यहाँ से बोल सकते हैं कि इतना ही चला होगा। तो ये आर्क कैसे निकाला जाए, तो आर्क निकालने की कहानी बता रहा था बच्चों आपको। तो आर्क इक्वल टू, ये तो बचपन के दिनों में काफ़ी क्लियर हो गया होगा, आर इंटू थीटा। कभी भी इस तरह का अगर होता है और ये सेंटर से यहाँ पर है और ऐसा है तो ये थीटा चाहिए, तो रेडियस कितना है, तो वहाँ से आपको आर इंटू थीटा एक ऐसा होता है। तो रेडियस के जगह पर हमें कुछ ज्ञान है, आर ही पता है शायद क्वेश्चन में गिवन होगा, और थीटा 25 डिग्री है। तो बच्चों ये अभी आर्क लेंथ का तो हुआ नहीं, वन डिग्री इक्वल टू आपको ये भी सीखे होंगे पाई बाई वन एट्टी ऐसा होता है रेडियन में। तो यहाँ से R into pi by one eighty into twenty five, तो इसको आप करना, मतलब करने से मतलब है कि, अ, सॉल्व, अ, उसको, अ, कैलकुलेटिंग, अ, कैलकुलेटर से थोड़ा हेल्प लीजिए और करिए, नहीं तो ओरली भी कर सकते हैं आप, उसमें कोई ऐसी खास, अ, ऐसा नहीं है। पाई का वैल्यू 3.14 है और यहाँ से 25 है, तो कुछ वो 75 ऐसे दे देगा और पॉइंट वन के चलते कुछ उसका वैल्यू आप देखेंगे 78 सेवन उसके आसपास रहेगा। तो उसका वैल्यू कुछ आप निकालेंगे तो 0.4 के आसपास आएगा, 0.4 आर। ठीक है, तो कितना डिस्टेंस चलेगा, whatever the radius, radius given नहीं है ना, आर ही गिवन है, तो 0.25 चलेगा। ठीक है, तो इसको नोट डाउन कर लीजिए, ये काफ़ी अच्छा क्वेश्चन था। अब आ जाइए अपने जो क्वेश्चन कर रहे थे उसके तरफ। यहाँ से हम लोग कर रहे थे बच्चों, और यहाँ पर यहाँ से करना था हमें। ठीक है, ये कह रहा है कि particle is suspended from the fixed point of the string is the length 5 meter. It is the projected from the equilibrium position such that velocity that string slacken after. ये तो हमने लगता है कर लिया है, ये ऐसा कह रहा है, पीछे अभी आज ही किया है ना कि जब वहाँ पर था तो 3 मीटर पर सेकंड से कितना होगा। ठीक है, इसको तो हटा दीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। A stunt pilot in airplane diving vertically downward at a speed of 220 kilometer turns vertically upward by the following an approximately semicircular path with a radius of 180 meter. तो आप देखे होंगे 15 अगस्त 26 जनवरी के दिन हम लोग के यहाँ पर भी होता है, तो या इन जनरल आप कहीं भी देख सकते हैं। तो जो स्टंट है तो स्टंट अपना दिखा रहा था एयरप्लेन पायलट, तो यहाँ पर कुछ, अ, ऐसा कर रहा है, तो कह रहा है कि, अ, how many G's does the pilot experience due to the his motion alone.
ठीक है, तो by the what factor does the pilot weight appear increase the bottom of the dive vertically downward the speed of 220 kilometre. तो इस पे फोर्स क्या लग रहा होगा बच्चों? इस पे तो centripetal force जितना लग रहा होगा वही लगेगा, है ना। तो कह रहा कि how many G's does the pilot experience due to its motion alone. तो मोशन के चलते अगर देखिए तो अगर हवा में कोई रहे, जैसे हम लोग यहाँ पर हैं, तो एम जी लग रहा होगा, बदले में फ्लोर हमें दे देता है उतना नॉर्मल फोर्स, तो दोनों का कैंसिल आउट हो जाता है। तो एक्शन रिएक्शन के चलते हम क्या करते हैं, रेस्ट में रहते हैं, मतलब जितना एम जी लगाया उतना नॉर्मल फोर्स। तो हवा में है तो उसका वो कैसे निगेट कर रहा होगा, तो वो, अ, M V square by R अंदर की तरफ एक फोर्स लगा रहा होगा, तो जो एम जी को उसको बैलेंस कर रहा होगा। तो अभी पूछा है कि अपने मोशन के चलते कितना एक्सपीरियंस कर रहा होगा, तो normal force equal to M V square by R, यही देगा उसको। नॉर्मल फोर्स जैसे एम जी को बैलेंस कर रहा होगा तो M V square by R वाला उसको बैलेंस कर रहा होगा। तो एम मास उसका कितना है बच्चों, गिवन नहीं है, कोई बात नहीं। तो उस पर जो ग्रेविटी की और ग्रेविटी केवल पूछा है, तो यानी कि वी स्क्वायर बाई आर का वैल्यू पूछा है ये। तो एम को एम छोड़ दीजिए, वी के जगह पे टू ट्वेंटी बाई एटीन कर सकते हैं इंटू फाइव, क्योंकि किलोमीटर पर आवर्स में गिवन है, और उनका रेडियस है वन एट्टी ऐसा। तो जब इसको आप कैलकुलेट करेंगे तो कुछ वैल्यू आएगा, और क्या होगा तो आइए कैलकुलेट करते हैं। तो एम यहाँ से two twenty hundred and eleven hundred by eighteen का स्क्वायर होगा अपॉन वन एट्टी। तो जब इसको आप कैलकुलेट करेंगे तो कुछ ऐसे एटीन फाइव जा नाइन्टी होता है और एटीन सिक्स जा इज़ वन जीरो एट, तो सिक्स जा तो ये जाएगा वन जीरो एट हो जाएगा और बचा टू, तो एक डॉट लगेगा सिक्सटी वन, तो थर्टी सिक्स से ज़्यादा कुछ मान लीजिए thirty six and half, thirty six fifty मान लीजिए, इस तरह का कुछ मिलेगा अपॉन वन एट्टी। तो वहाँ से अगर देखेंगे तो कितना जाएगा, जीरो इस थ्री सिक्सटी बाई मतलब कि टू। ऐसे आप इसको कैलकुलेट करने पे मैं जब इसको देखेंगे तो इसका कुछ वैल्यू कुछ टू जी के आसपास आता है। यहाँ से ये इटसेल्फ जितना वैल्यू आया ना, जैसे कि थर्टी सिक्स हंड्रेड है और वहाँ से इतना है, तो वो ठीक है, मैं वही बता रहा था कि कुछ मतलब कि ट्वेंटी के आसपास से कैलकुलेशन आएगा। तो ट्वेंटी के आसपास आएगा तो हम यहाँ से क्या लिख सकते हैं, एम इंटू टू जी, ये वाला पूरा कैलकुलेशन एम तो एम ही रहा, तो टू जी से ऐसा ऐसा हो गया। तो कितने जी लग रहे हैं, दो जी। वो पूछा था कि अप्रॉक्सीमेटली कितना एक्सपीरियंस करा होगा, ट्वेंटी है तो टू जी अप्रॉक्सीमेटली करा होगा। तो फिर करा by what factor does the pilot weight appear to increase in the bottom of the dive. तो जब बॉटम पर आएगा तो यहाँ पर क्या होगा, ये तो फिर वही सब कहानी हो गया कि एम जी के लिए नीचे की तरफ लग रहा होगा और नॉर्मल फोर्स अंदर। तो यहाँ से हम बोल सकते हैं ना कि N minus M G equal to M V square over R. तो एन इक्वल टू कितना हो गया, एम जी प्लस और उसका एम इंटू टू जी, क्योंकि M V V square R का भी देखे तो टू जी था, तो थ्री एम जी है। तो किस फैक्टर से इंक्रीज कर जाएगा वो, एट व्हाट फैक्टर पूछा है, what factor does the increase the bottom. तो यहाँ से अगर एम पहले लग रहा था टू जी और यहाँ से अब लग रहा था थ्री, मतलब कि आप कह सकते हैं कि टू जी से इंक्रीज डिक्रीज होगा, क्योंकि पहले उसका अब एम जी वैल्यू लग रहा था, अब जब बॉटम पे आएगा तो अब टू जी उसको एक्स्ट्रा करना पड़ेगा, है ना। मतलब कि मोशन के चलते ही उस पर ग्रेविट मतलब कर रहा होगा तब ऐसा, आ, क्योंकि एम जी अगर करेगा तो केवल हाई स्टैंड रहे, रहेगा। अभी इस पर कितना लग रहा है, थ्री एम जी लग रहा है, तो इसका मतलब कि वो टू एम जी से बढ़ रहा बढ़ रहा होगा। तो इसका ए पार्ट का आंसर है। ठीक है बच्चों, अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन में। हाँ, ये देखिए, ये क्वेश्चन भी कमाल का है, तो इस क्वेश्चन को पूरा नहीं करेंगे क्योंकि इसमें बहुत सारा कैलकुलेशन है। कह रहा है कि smooth surface of hemisphere is fixed on the ground as shown in a figure. Figure तो गिवन नहीं है, मैं आपको दे देता हूँ। ऐसा इस तरह का सेमी सर्कुलर है। फिर कहा जा रहा है कि the top most point of it a small ball is the start sliding with no initial velocity. Top most point पर है और जब स्लाइड कर रहा है तो कुछ यहाँ पर आएगा, जब यहाँ पर आएगा तो गिरेगा या क्या होगा। Find the distance between the centre of base hemisphere point where the particle strike to ground. तो देखो होगा क्या कि जब उसका कांटेक्ट छूटेगा तो कुछ ऐसे गिरेगा या ऐसे गिरेगा, जितना भी वेलोसिटी यहाँ से होगा तो ऐसा ही होगा ना। तो यहाँ से यहाँ तक का हमें बताना है। तो यहाँ पर आइए देखते हैं कि कहाँ पर गिरेगा, क्या होगा। तो थीटा का वैल्यू तो ये हमारा ऐसा होगा, नॉर्मल फोर्स ठीक ऐसे लगेगा, एम जी नीचे की तरफ लगेगा, जो जो डायनेमिक्स वाला है और work energy थ्योरम को ही पहचानते हुए आते हैं, और इनका रेडियस कुछ आर होगा, तो ये वाला आर कॉस थीटा, तो ये वैल्यू कितना हो जाएगा बच्चों, मतलब यहाँ से यहाँ तक आर कॉस थीटा होगा ना, अगर रेडियस आर ले लेते हैं तो आर कॉस थीटा आएगा।
तो ये वाला वैल्यू कितना हो जाएगा, R minus R cos theta, one minus cos theta. तो potential energy कितना रिलीज होगा, आर इंटू, अभी पीछे वाले क्वेश्चन में देखा था एग्जैक्ट वही है, तो वहाँ से, और इनिशियल वेलोसिटी जीरो है तो केवल potential energy रिलीज हो रहा होगा, तो M G into R one minus cos theta होगा क्या, और इक्वल टू सारा का सारा वो काइनेटिक energy में जा रहा होगा, तो एम वी स्क्वायर, तो एम से एम कैंसिल हुआ, तो two G R into one minus cos theta का अंडर रूट, ये तो आपका वेलोसिटी मिल गया, ठीक है। जब वो मोमेंट गिर रहा होगा तो उस समय उसका एंगल क्या होगा या वेलोसिटी कितना होगा, या वहाँ से बता सकते हैं ये वाला कि जब नॉर्मल फोर्स वाला जो इक्वेशन लिख रहे थे अभी, तो M G cos theta minus normal force, तो नॉर्मल फोर्स तो जीरो ही हो गया क्योंकि कॉन्टैक्ट जब छूटा होगा कहीं ना कहीं तो कॉन्टैक्ट छूटा होगा ना, तो एम जी कॉस थीटा यहाँ से कितना हो जाएगा आपका M V square by R, तो एम से एम कैंसिल हुआ, वी का वैल्यू कितना हो गया बच्चों, आर जी कॉस थीटा का अंडर रूट। अब ये वाला वी वो वाला वी के इक्वल होगा तो कितना आ जाएगा, two R G into one minus cos theta. तो अभी अभी हमने शायद इसको निकाला भी था, कॉस थीटा का वैल्यू टू बाई थ्री कुछ आ जाता है यहाँ से, है ना, क्योंकि ये टू इधर होगा, two R G cos theta इधर आकर three R G cos theta हो जाएगा। इसको स्क्वायरिंग करेंगे आप बोथ साइड, मतलब कुछ ऐसा होगा, टू आर जी था या क्या था, R G cos theta, R G cos theta ऐसा है, और जब स्क्वायर करेंगे तो two R G one minus cos theta, तो आर जी से आर जी अपने घर गए, और कॉस थीटा का वैल्यू कितना हो जाएगा, two minus two cos theta. तो ये Advance लेवल का है बच्चों, ये अच्छा क्वेश्चन है। तो कॉस थीटा का वैल्यू कितना आ गया, इस टू बाई थ्री, तो इसको आप रखे रहिए, कॉस थीटा का वैल्यू टू बाई थ्री। अब देखिए इसमें अब क्या कहानी हो रहा है कि ठीक है थीटा तो है और वहाँ से कांटेक्ट उसका स्लिप ऑफ हुआ, तो जब वो जा रहा होगा यहाँ से तो वेलोसिटी का मतलब यह कुछ ऐसा जा रहा होगा, ये ऐसा निकला होगा, तो हमें इसमें मतलब कि एक तरह से इसका डायनेमिक्स वगैरह सब आपको बताना होगा कि ये चीज़ आपका आ, मतलब एक्स कंपोनेंट क्या होगा, वाई कंपोनेंट क्या होगा, मतलब किस टाइम पे इसको फॉल डाउन कर रहा होगा। तो ये वाला आर कॉस थीटा इसका वर्टिकल हाइट होगा, तो जब नीचे की तरफ आ रहा होगा तो, और देखिए वहाँ से वी का वैल्यू है, तो ये हम जानते हैं थीटा है तो 90 माइनस थीटा, ये थीटा बना रहा होगा, ठीक है। तो उसका दो कंपोनेंट वहाँ से निकल कर आएगा, एक तो जो हॉरिजॉन्टल वाला कंपोनेंट है, अगर ऐसा अगर देखेंगे तो वो कुछ v velocity का, तो v अगर इसको थीटा माने थे तो ये v cos theta इधर की तरफ हो जाएगा, v sin theta नीचे की तरफ होगा। और वर्टिकल डिस्टेंस कितना ट्रेवल करेगा, y component ऐसा y equal to r cos theta ही करेगा ना। और वहाँ से अगर देखेंगे तो नीचे की तरफ ये मैंने क्या लिया था, v था ना, थीटा था, तो ठीक है, ऊपर वाला ये v sin theta होगा बच्चों, v sin theta नीचे के लिए। अब उसका वेलोसिटी का component v sin theta into t minus half g t square. तो एक तो ये प्रॉपर्टी से आप टाइम लेकर आएंगे, ठीक है। फिर जो पूछा था x का वैल्यू कि कहाँ पर वो करेगा, गिरेगा, तो यहाँ से यहाँ तक तो आप को पता होगा कि are sine theta ये वाला हो जाएगा, और जितना भी एडिशनल आएगा वो x component के लिए होगा। तो x component का कितना है, v sin theta, नहीं इसका मैंने क्या लिया था, v cos theta होना चाहिए था, ये वाला v cos theta t minus half g t square है, और उसके लिए लेंगे तो v sin theta into time t। तो जब वो हिट करेगा तो y का वैल्यू जीरो है, जो हमने प्रोजेक्टाइल में खूब सारा किया है, इसीलिए मैंने बोला था कि पूरा नहीं करेंगे, कैलकुलेशन बहुत ज़्यादा है, तो t का वैल्यू मतलब वो सब फिर तीन चार बोर्ड जाएगा। तो आपको मैं बता दे रहा हूँ कि r cos theta equal to v sine theta t minus half g t square. अगर न्यूमेरिकल रहता तो करने में आराम रहता, न्यूमेरिकल ही मिलेगा, आप चिंता ना करें। तो r cos theta minus v sine theta half g t square, तो टी का वैल्यू इसमें क्वाड्रेटिक भी बन रहा है, तो इसीलिए मैंने बोला। और whatever the value will come out, यहाँ टी का वैल्यू पुट करेंगे तो एक्स आएगा। तो एक्स का भी इसमें क्या है कि यहाँ से यहाँ तक ट्रैवल करेगा, तो सेंटर से बोला है, और ये डिस्टेंस हमारा कितना था, are sine theta, तो जितना भी फाइनली आएगा एक्स डैश से अगर कह देते हैं सेंटर से जो डिस्टेंस है, तो ये एक्स प्लस उसमें are sine theta आपको करना होगा। तो आप इसमें देख रहे होंगे भर भर के पूरा बहुत सारा उसमें हमारा कैलकुलेशन है, क्योंकि क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सॉल्व करना होगा in the term of t, तो और सारा अननोन है, तो वो चीज़ फिर उसका वैल्यू जो आएगा पुट करके, ऐसा नहीं कि नहीं आएगा, आ जाएगा। अगर न्यूमेरिकल वैल्यू रहता तो मैं अभी इसको करता। अभी क्या है कि वो उसमें आ, क्या कहते हैं नोटेशन में है, तो उसको करने में थोड़ा मेहनत लगेगा, तो इसीलिए उसको टाटा बाय बाय कर देते हैं। तो क्रक्स तो आपको समझ में आ गया ना क्वेश्चन का, करना क्या है कि भाई यहाँ से जब यहाँ पर आया था डायनेमिक्स वाला एक इक्वेशन नॉर्मल के लिए देखे थे, दूसरा work energy theorem वाला, जैसे जैसे बोला वैसे वैसे करते गए, वहाँ से हमें कॉस थीटा का वैल्यू आ गया। फिर सोचे कि अगर वहाँ से निकलेगा तो कैसा होगा, प्रोजेक्टाइल पाथ फॉलो करेगा, क्योंकि ग्रेविटी है, उसके पास वेलोसिटी होगा कुछ ना कुछ, फ्री फॉल तो डाउन तो आएगा नहीं। तो जब इस तरह का बात होगा तो हमने ग्रेविट प्रोजेक्टाइल मोशन का कॉन्सेप्ट लगा दिया, दोनों को मिक्स किया, आ गया। तो ऐसा एक क्वेश्चन Advance के लिए आप देख सकते हैं कि इसमें तीनों चीज़ का था, work energy theorem तो पूरा भर के है, डायनेमिक्स पूरा भर के है, और लास्ट में प्रोजेक्टाइल है। तो आप देखेंगे प्रीवियस ईयर में भी ऐसा क्वेश्चन आपको मिल जाएगा। या अब मैं देखता हूँ अगर वो एग्जैक्ट क्वेश्चन होगा तो वो भी करवाऊँगा। ठीक है बच्चों, तो इसको नोट डाउन कर लीजिए। ठीक है बच्चों, तो इसके बाद इसको लिख लीजिए। अच्छा इतना ही था कॉस थीटा, फिर मतलब ठीक है वहाँ से थोड़ा सा यहाँ पर था कॉस थीटा का वैल्यू, और once you get the cos theta value, x का value x plus r sine theta, और इसका क्वाड्रेटिक इक्वेशन सॉल्व करने के बाद ऐसा निकल कर आ गया। ठीक है, ठीक है। अब आज ये तो ये तो हमारा Vertical Circular Motion के बारे में, तो ये लिस्ट नहीं है, मतलब कि बस इतना ही नहीं, और आगे मिलते जाएंगे क्वेश्चंस तो उसमें लाएंगे। अभी हमें आ, कुछ इक्विलिब्रियम वगैरह के बारे में उसमें जाना है तो उसके बारे में बताएंगे। तो इस पार्ट में इतना ही, नेक्स्ट पार्ट में जब हम करेंगे तो कुछ और उसका मिक्स क्वेश्चन के लिए करेंगे। अब हम लोग पावर की तरफ चलते हैं। जैसे पावर क्या होता था कि उसको म, समझते हैं पहले। यहाँ पर अब बोर्ड लिख देते हैं पावर। तो ये बहुत इन जनरल पॉइंट है कि उसका इतना पावर है, उसका इतना पावर है, मतलब इतना यूज़ है हमारे डेली लाइफ में। जैसे कि फ़ैन है या एसी है, तो देखते हैं ना कि एसी का इतना, इस कमरे में इतना कूलिंग है, या थर्मल इसका पावर प्लांट है, इस तरह का करंट इलेक्ट्रिसिटी का कितना है। और जब आप बाइक खरीदने जाते हैं, कार खरीदने जाते हैं, तो वहाँ पर हम देखते हैं पावर। तो क्यों ऐसा देखते हैं पावर की इसका कम है? जैसे मान लीजिए कि एक आदमी है, एक ही काम को एक पीस ऑफ वर्क मतलब कि दो दिन में पूरा करता है, तो उसका अपना धीरे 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 मतलब एज ओल्ड होंगे तो कर रहे होंगे। दूसरा आदमी है उसी काम को दो घंटे में फटाफट कर ले रहा है, तो यंग एनर्जेटिक एनर्जेटाइज है, तो energy तो उसके पास भी उतना ही लगा दो दिन में, लेकिन उसने कंप्लीट किया। लेकिन इसने अभी क्या किया कि उसको उस काम को कंप्लीट करने में आपको दो आवर ही लगा। तो पावर खाली इससे नहीं देखा जाता है कि आपके पास कितना है, तो आप मतलब उससे आप कह सकते हैं कि मतलब कि आपके पास energy कितना है, पावर उससे नहीं डिसाइड होता है कि उसका फ्लो क्या है। जो आप energy आप कहीं पर काम कर रहे हैं उसका फ्लो क्या है। जैसे कि वो जो एज ओल्ड आदमी थे जो दो दिन में उसको काम को पूरा कर रहे थे, तो ठीक है उनका टाइम बहुत ज़्यादा लग रहा था करने में, तो हम कह सकते हैं ना कि काम तो पूरा किया उसने, लेकिन उसको दो दिन का समय लगाया। दूसरा आदमी उसी काम को दो घंटे में कर दिया, तो फटाफट पावर उसका ज़्यादा होगा क्योंकि टाइम कम लग रहा है। तो कहीं ना कहीं बच्चों पावर का energy के साथ तो रिलेशन है ही है कि आपके पास energy रहेगा तभी तो आप कुछ कोई वर्क परफॉर्म कर पाएंगे, और वर्क परफॉर्म कर पाएंगे तो उससे आपका पावर निकलेगा। और फिर पावर में देखा जाता है कि आपका टाइम फैक्टर कितना है, कि टाइम फैक्टर जितना कम लगेगा उसका पावर उतना ज़्यादा होगा, यही ना। फिर फिर अच्छा उसमें अगर देखें मोटर बाइक वगैरह में या व्हीकल जहाँ पर इंजन वगैरह इन्वॉल्व है तो वहाँ पर हम पावर क्यों देखते हैं कि हमें जल्दी कहीं जाना हो तो एक्सेलरेट जब करें तो स्पीड अप हो और वो कम टाइम में तुरंत से काम करने लगे, इसीलिए हम पावर देखते हैं ना। तो एक तो वो पावर का रिलेशन वहाँ पर है। तो अगर इसकी बात करें पावर इक्वल के लिए, तो एक तो हॉर्स पावर में जो मेजर करते हैं आज भी, आज भी का क्या मतलब है, पहले के ज़माने में क्या होता था कि अच्छा इसको अभी कभी सोचा है कि पावर को हॉर्स पावर में ही क्यों करते हैं? पहले के ज़माने में क्या होता था कि जिस जितने आपके पास हॉर्स हो उससे आपका पावर डिसाइड होता था। किसी किंग के पास पाँच लाख हॉर्स है, किसी के पास दस लाख था, बीस लाख था, या कोई इंडिविजुअल कैपेसिटी हाउस होल्ड है उसके पास दो तीन चार ऐसे अगर हॉर्स घोड़े हैं तो उसका पावर डिसाइड होता था। आज भी उसी में है। तो हम जब कार लेने जाते हैं तो देखते हैं दो एच पी का है, तीन एच पी का है, चार एच पी का है, कोई भी इंजन थर्म पावर प्लांट के लिए या कोई इसी के लिए इंजन के लिए, तो उसको आज भी एच पी में मेजर किया जाता है। तो आज भी हम लोग अपने <laughs> यहाँ हॉर्स को या घोड़े को ही रखे हुए हैं, ठीक है। तो ये तो एच पी की कहानी हुआ, और one H P equal to seven forty six watt, ठीक है। तो ये तो इसकी बात हुआ। अब देखिए कि जो पावर का जो बेसिक फार्मूला है या या जो हम जानना चाहते हैं या पावर इक्वल टू है क्या, कि capacity to do perform a work per unit time, तो वर्क अपॉन टाइम टेकन, ठीक है। तो P इक्वल टू हम यहाँ से क्या बोल सकते हैं, अब फोर्स इंटू डेल्टा एक्स, कुछ आपने डिस्टेंस ट्रेवल किया होगा, वर्क अगर कर रहे हो तो कुछ कोई भी अगर कंपाउंड है, अब ये नहीं सोचिए कि इंजन है तो तो कोई फिक्स इंजन है तो उसका पावर देखते हैं तो उसमें घूमता है बच्चों, वो मतलब फिक्स है, मतलब उसका बेल्ट या चैन अगर कुछ होगा तो उसका पावर देखा जाएगा कितने से वो रोटेट कर रहा है, तो अलग चीज़ है। या इंस्टेंटेनियस पावर के लिए उसको चला जाए कह सकते हैं। और time taken is delta T. तो यहाँ से हम क्या कर सकते हैं कि फोर्स इंटू वेलोसिटी, तो power equal to force into velocity, मतलब कुछ आपने अगर किसी में वर्क किए तो उसके चलते कुछ मोमेंट होगा या फ्लो होगा, तो क्या होगा, फोर्स इंटू वेलोसिटी हो जाएगा। ये बात तो हमने इसके लिए समझा, ठीक है। अब देखिए कि इसका दूसरा जो है एवरेज पावर, एवरेज पावर क्या होता है कि P अगर एवरेज अगर बोले तो उसमें हम देखेंगे कि जो वर्क कर रहा है वो किसमें कितना यूजफुल है। तो चेंज इन काइनेटिक वेलोसिटी के लिए जा रहा है, तो चेंज इन काइनेटिक energy के लिए देखते हैं, और कितना टाइम है डेल्टा टी, तो change in kinetic energy upon time taken equal to F average, P average. ये वर्ड याद रखिएगा कि जब भी ये आपको काम करेगा कि एवरेज पावर क्या होता है कि change in kinetic energy by time taken, ठीक है। फोर्स इंटू वेलोसिटी तो था ही, आप एफ इंटू डेल्टा वी भी करके देखेंगे तो वही एक्सप्रेशन देगा। तो एवरेज पावर की कहानी ये था। इसको फटाफट चाहो तो आप लिख सकते हैं चेंज इन काइनेटिक energy, ठीक है। दूसरा कि इसका जो इंस्टेंटेनियस पावर होता है वो क्या होता है, इंस्टेंटेनियस पावर। तो ये देखो, इसमें एक और चीज़ बताना था कि ये जो अभी लिख रहे थे तो force work done by displacement delta x by delta t, तो एफ डॉट बी। तो बेसिकली क्या होता है कि पावर एक स्केलर क्वांटिटी है, स्केलर क्वांटिटी है, तो इसके चलते क्या होगा कि इसका dot product force versus dot V के लिए, आपको याद होगा कि अगर मैं डॉट प्रोडक्ट जब पढ़ा रहा था तो उसमें बताया था कि पावर एक स्केलर क्वांटिटी है और एफ डॉट वी होता है। तो जब आएगा तब बताएंगे, तो जब आया तो बताया आपको P equal to F delta x by delta T से आता है, तो एफ डॉट बी हो गया। अब बच्चों देखिए कि इसका इंस्टेंटेनियस पावर अगर देखें तो अभी हमने इसको यहाँ से क्या देखा था कि इंस्टेंटेनियस पावर के लिए पी इक्वल टू वहाँ से एफ डी एक्स अपॉन इसको डी टी ऐसा लिख सकते हैं, तो F into D x by D T, तो एफ इंटू वी, तो वेलोसिटी इंटू जो पावर है यही आपका इंस्टेंटेनियस पावर है। ठीक है, तो इस पे आपको काम करना है या इसको आपको समझना है। ठीक, तो पावर पे तो इतना ज्ञान है आपको दिया कि जैसे कि फोर्स और भी इसके साथ कुछ कुछ मिक्सचर होगा कि पावर के लिए कि एफ इक्वल टू और uh, मतलब फ्रिक्शन को ला दे, पावर उसमें ही डिसिपेट हो रहा होगा कि और कुछ कुछ। तो आइए एक दो क्वेश्चन बेसिक समझते हैं। अच्छा फिर से आ गए, चलो आगे की तरफ स्लाइड था, वर्टिकल सर्कल, स्टंट पायलट वाला तो अभी किए थे और स्मूथ प्लेन की बात किए थे। ठीक है, इसके बाद है तीन चार क्वेश्चन। एक है body of mass is thrown at angle to theta, angle theta होगा, angle to theta to the horizontal with the initial velocity u. तो बहुत दिन के बाद आया बच्चों प्रोजेक्टाइल, तो दोनों हाथ से इसको पकड़ा जाए ऐसा, थीटा से उसमें आ जा रहा है। ठीक है, तो और you velocity ऐसा होगा। Find the mean power developed by gravity over the whole time of the motion of the body. ठीक है, तो ग्रेविटी के चलते अगर कितना उसमें मीन पावर होगा, तो अभी हमने आपको बताया था मीन पावर इक्वल टू क्या था बच्चों, मीन पावर, तो मीन पावर इक्वल टू क्या होता है, change in kinetic energy upon delta T, यही होता है। तो यहाँ से यहाँ तक आने के लिए तो आपको तो पहले से ही पता है कि टाइम ऑफ फ्लाइट कितना होता था, इस two U sine theta by g, ये तो आप जानते थे टाइम ऑफ फ्लाइट के लिए कि यस सर। एक चीज़ और आप जानते थे कि जब यू से अगर इसको फेंका जाता है तो जब वो हीट करता है तो सेम वेलोसिटी से हीट करता है, यू से ही, ये फिक्स है। और ये work energy थ्योरम से भी देखिए कि यहाँ पर जब इसका हाइट है, यहाँ पर एयर रेजिस्टेंस नहीं है, तो अगर आप you speed से अगर आप फेंकें तो हाइट कुछ धीरे धीरे वेलोसिटी कम होता है, हाईएस्ट पॉइंट पे केवल वेलोसिटी का एक्स कंपोनेंट होगा, तो हाइट एच कुछ गेन किया, मतलब kinetic is converted to potential और potential is converted to kinetic, again फिर कुछ होगा ऐसा। तो उस केस में हमें बताना है कि अच्छा, तो फिर वो क्या होगा कि हमारा जो जितना काइनेटिक से पोटेंशियल में कन्वर्ट हुआ वापस पोटेंशियल काइनेटिक में कन्वर्ट हो गया। तो हम यहाँ से बोल सकते हैं ना कि जितना यू था, जितना काइनेटिक energy अभी यहाँ था इनिशियल पोजीशन पर, वही हमारा काइनेटिक energy यहाँ पर होगा फाइनल। तो चेंज इन काइनेटिक energy जो मीन के लिए चाहिए था, तो चेंज इन काइनेटिक energy कितना हो गया, शून्य, क्योंकि स्पीड में तो कोई चेंज हुआ नहीं, वेलोसिटी में कोई चेंज हुआ नहीं, तो उसका स्क्वायर में कोई चेंज नहीं होगा, तो चेंज इन काइनेटिक energy आपका शून्य हो जाएगा। तो ए मीन पावर का जो वैल्यू निकल कर आएगा इसमें, इस केस में, तो कितना हो जाएगा, शून्य। ये तो इसका भी बात हुआ। अब उसमें पूछा जा रहा है, अब मुझे कुछ एक और दो क्वेश्चन याद आ रहा है तो इसके बारे में इसके तब बताऊंगा, पहले इसको एक्सप्लेन कर दूं। इसमें फिर कहा जा रहा है कि and the instantaneous power of gravity as a function of time t, तो ठीक है, तो इंस्टेंटेनियस पावर के लिए अभी देखा था कि P equal to F dot V, ये देखा था। तो यहाँ पर फोर्स क्या लग रहा होगा, ग्रेविटी हर जगह से, इसको लाइए बना देते हैं, ग्रेविटी हर जगह से लग रहा होगा, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, रुको एक एरो वाला भी है, ग्रेविटी, ग्रेविटी हर जगह नीचे की तरफ लग रहा होगा, तो एफ तो फिक्स है, और एफ का जो वैल्यू होगा वो कितना होगा बच्चों, एम जी निगेटिव में है तो जे को ऐसा कह सकते हैं, ठीक है। अब वेलोसिटी के बारे में हम क्या जानते हैं, वेलोसिटी का एक एक्स कंपोनेंट होता था, यहाँ से क्या होता था, you cos theta, ये कभी चेंज नहीं करता है तो वो आई हो जाएगा। और वेलोसिटी का वाई कंपोनेंट देखिए कि वेरिंग करते रहता है, तो उसका वेलोसिटी का एक्स कंपोनेंट यहाँ से ऐसे लिख लिए, you x या we x किसी भी टाइम के लिए काम करेगा। वी वाई के लिए क्या होगा बच्चों, u sine theta minus g t ऐसा होगा, और वेलोसिटी का एक्स कंपोनेंट ऐसा होगा। तो हम यहाँ से क्या बोल सकते हैं, वी वेलोसिटी का जो कंपोनेंट होगा तो ऐसा हम बोल सकते हैं ना कि वी एक्स आई और वी वाई जे, तो वी एक्स कितना हो जाएगा you cos theta I और वी वाई के लिए कितना हो जाएगा u sine theta minus g t j, ऐसा ये वेलोसिटी के लिए हो जाएगा। और फोर्स के लिए कितना है माइनस एम जी जे, ऐसा। तो पावर अगर निकालेंगे तो एफ डॉट वी ऐसा। तो आई के साथ जे तो कुछ रिलेशन होता नहीं है, I dot J पता है आपको जीरो होगा, जो मिलेगा अब यहाँ से मिलेगा। तो यहाँ से क्या कह सकते हैं minus M G U sine theta minus G T, sorry, ऐसा होगा क्या। तो इस नेगेटिव को हम जे जे तो गया कुछ सेटल कर दें, तो M G U sine theta minus G T, तो ये हमारा यहाँ का पावर हो जाएगा। ठीक है बच्चों, तो ये बात आपको समझ में आया होगा, तो इसको आप नोट डाउन कर सकते हैं फर्स्ट पार्ट के लिए। अब देखिए इसके बाद नेक्स्ट इसको नोट डाउन कर लीजिए पहले। हाँ बच्चों, एक क्वेश्चन आपको बताना चाह रहा था कि अभी दिमाग में आया था, तो उसको यहाँ पर क्या था कि अगर कोई पार्टिकल को के काइनेटिक energy से इसको थ्रो करता है थीटा से, तो यहाँ पर इसके हाईएस्ट पॉइंट पर कितना energy होगा या काइनेटिक energy क्या होगा, इनिशियली इतना है तो, तो इसको समझ लीजिए ऐसे, या work energy थ्योरम से लगाना है तो उससे भी बता सकते हैं कि काइनेटिक energy इनिशियली कितना है, के वो गिवन ही है, you speed कुछ ना कुछ होगा करस्पॉन्डिंगली उसका। तो जब वहाँ पर जा रहा होगा तो पोटेंशियल जीरो होगा क्योंकि ग्राउंड पे है, तो potential energy इसको रेफरेंस लाइन यहीं से ले लेते हैं, रेफरेंस लाइन इसको यहीं पे ले लेते हैं और कुछ हाइट गेन करेगा यहाँ से यहाँ तक, तो फाइनली कितना होगा के, अ, अगर स्पीड अगर देखें तो one by two M U square cos square theta होगा क्या, यही होगा। और काइनेटिक energy केवल फाइनल पूछा है तब तो कोई बात ही नहीं है, इसको हटाओ तब, इसको energy कंजर्वेशन के लिए कितना energy होगा वो बता देते हैं। ये चीज़ आपको के फाइनल अगर चाहिए तो के फाइनल तो हमारा ये हो गया कि one by two M U square का रेडीमेड वैल्यू कितना था, जो के से फेंका था, के इनिशियल से के से, तो अगर you speed corresponding होगा तो एम इंटू यू स्क्वायर, तो फाइनली कितना हो जाएगा वन बाई टू या simple one by two into M U square की जगह पे के हो जाएगा, तो के कॉस स्क्वायर थीटा, तो के फाइनल आपका इतना हो जाएगा। ठीक है, तो के फाइनल के लिए पूछा था तो उसको बता दिया। अच्छा, इसमें और भी पूछ सकता था कि इसका टोटल energy बताओ क्या होगा, तो टोटल energy के लिए आप यहाँ पर देखेंगे तो you cos theta होगा, one by two M U square cos theta, साथ ही साथ वो हाइट भी गेन कर रहा है तो एम जी एच मैक्स के लिए क्या हो जाएगा, M U square, sorry not M G square, मतलब एच मैक्स के लिए क्या होता था, U square sine square theta over two G, तो जी से जी तो अपने घर चले गए, तो वहाँ से वन बाई टू हो गया और एम इंटू यू, तो वेलोसिटी का अगर वाई कंपोनेंट, अच्छा M U square cos theta तो ये भी तो होगा ना, M U square cos square theta ना वहाँ पर मेंशन है। तो देखिए one by two M U square common आ रहा है क्या, इक्वल टू, अगर टोटल energy पूछेंगे तो के ही रहेगा, one by two M U square cos theta लेंगे तो इसका वैल्यू वन आ गया है ना, sine square theta plus cos square theta, G से जी कैंसिल हुआ तो इक्वल था और जो कि के के इक्वल है। तो अभी लेकिन कुछ अभी यहाँ से हम ये कह सकते हैं कि के के इक्वल है उसका टोटल energy, तो हम यहाँ से बोल सकते हैं ना कि टोटल energy इक्वल टू एक के होगा, और अगर पोटेंशियल अगर पूछ लेता तो क्या होगा, तो साफ साफ ऐसे दिख रहा है कि M U square by two है, तो potential energy के बारे में भी आप उसको बता सकते थे कि के साइन स्क्वायर थीटा बचेगा, क्योंकि ये वाला जो वैल्यू है ना M U square by two, ये तो हमारा के था और साइन स्क्वायर थीटा का वैल्यू उतना ही है, मतलब तो साइन स्क्वायर थीटा ही रखेंगे तो potential energy जो उस समय होगा आपका के साइन स्क्वायर थीटा होगा। और यहाँ से अगर इसका वैल्यू देख रहे हैं one by two M U square है तो उसको हमने के ले रखा था, तो टोटल energy देखिए के है और काइनेटिक energy इनिशियल कितना है हमारा इज आवर, मतलब के था और फाइनल कितना था के कॉस स्क्वायर थीटा था, प्लस potential energy चाहिए। मान लो कि वहाँ से नहीं देख पा रहे, मतलब प्रोजेक्टाइल की को किसी को नहीं लगाना है, तो यहाँ से भी देख सकता है। तो potential energy इक्वल टू कितना हो जाएगा के माइनस के कॉस स्क्वायर थीटा, तो जब इसको आप देखेंगे तो के कॉमन लेंगे तो one minus cos square theta which is K sine square theta. तो potential energy का वैल्यू कितना आ गया बच्चों, के साइन स्क्वायर थीटा, और इसके लिए था, मतलब क्वेश्चन ये था, फिर से एक बार ब्रीफ कर दे रहा हूँ कि अगर के से energy से फेंका किसी ने तो हाईएस्ट पॉइंट पर उसका फाइनल पोटेंशियल काइनेटिक energy कितना होगा, तो के cos square theta, potential energy कितना होगा तो के sine square theta, sum total करके दिखाया वो भी प्रूफ कर दिया के, और उसमें हम टोटल energy इक्वल टू क्या जानते थे, kinetic energy plus potential energy. Kinetic energy हमारे पास था के कॉस स्क्वायर थीटा और प्लस potential energy, उसको दूसरे साइड में फेंक भेजा, ट्रिग्नोमेट्री लगाया तो वहाँ से वो मिल गया। ठीक है, तो वापस अपने स्टिक रहते हैं पावर पे। तो पावर का क्वेश्चन था कि इसमें पूछा था कि एवरेज पावर क्या होगा और इंस्टेंटेनियस पावर क्या होगा। तो एवरेज पावर के लिए change in kinetic energy by time, एक की याद रखिएगा मंत्र। दूसरा कि जो पूछा था इंस्टेंटेनियस, तो इस एफ डॉट वी, इन दोनों में डिफरेंस है। और एक खास करके जब मैग्नेटिक फील्ड जब हम पढ़ेंगे तो वहाँ खूब यूज़ होगा कि एफ डॉट वी की बात कर रहा है या किसकी बात कर रहा है, I square R into T की बात कर रहा है। खैर वहाँ पर तो थर्म उसके लिए अलग हो जाता है। अब आ जाइए इस क्वेश्चन में चलते हैं आज के 78 नंबर। एक है electric motor that can develop one horse power is use to lift a mass of 25 kg through the distance 10 metre. What is the minimum, uh, minimum time in which it can do this? तो कितने कम टाइम, uh, में ये काम करेगा, यही पूछा ना, electric motor that can develop the one horse power. तो वन हॉर्स पावर अभी अभी ये देखा था कि equal to one H P equal to seven forty six watt ऐसा होगा। तो अब उसको 10 मीटर, ए, 25 के जी का कुछ मास है, यहाँ से आप मान लीजिए कि 25 के जी ऐसे ऐसे लेके जा रहा है कैसे भी, तो उसका हाइट कितना है 10 मीटर ऐसा जाएगा। तो जो भी वो वर्क करेगा इस पे यहाँ से यहाँ तक, तो उसके potential energy या वर्क इसका कितना होगा, potential energy के बराबर होगा। और कितना होगा इसका वैल्यू, एम जी एच। तो यहाँ से 25 इंटू जी इंटू टेन और 10 मीटर है, तो कुछ ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट 2500 जूल इसमें काम हो जाएगा बच्चों। ये देखिए अगर नहीं दिख पा रहा है तो potential energy इसका एम जी एच होगा और उसका मास है 10, आ, मास है सॉरी 25 के जी और जी का वैल्यू है 10 और 10 मीटर ही उसको लेके जाना है, तो उसको मेहनत कितना करना होगा, 2500 जूल। तो पावर इक्वल टू हमारा क्या होता है, डब्लू बाई टी, यही work done by time taken देखे थे ना, तो टाइम मिनिमम टाइम चाहिए और वर्क कितना करना है टू ट्वेंटी फाइव हंड्रेड और पावर है उसके बाद सेवन फोर्टी सिक्स का, तो कितना समय ले लेगा, सेवन थ्री या ट्वेंटी वन और फोर्टी टू फोर्टी सिक्स है, तो कुछ अंदाज़ा आप लगा लीजिए, वो भी नाइन जी का वैल्यू नाइन पॉइंट एट लिया होगा तो थोड़ा कम ही आएगा। तो वहाँ से अगर आप देखेंगे तो कुछ twenty two hundred, twenty two hundred fifty होगा। तो 3 से तो ये पूरा पूरा जा रहा है, फिर उसके बाद एक डॉट लगाना पड़ेगा, तो फिर से तो 3.333 आगे चलते जाएगा। इतना उसको सेकंड में मिनिमम टाइम लगेगा कि उतना काम ये परफॉर्म करेगा। ठीक है बच्चों, तो ये सिंपल सा क्वेश्चन था आपका कॉन्सेप्ट क्लियर करने के लिए कि हाँ ऐसे भी हम सोच सकते हैं कि उसमें पावर क्या होगा कि जब एम जी से ऊपर की तरफ जा रहा होगा अगेंस्ट द ग्रेविटी काम कर रहा होगा तो वर्क डन में वो कंजर्व हो जाएगा और टाइम कितना लगेगा तो उसको 746 से डिवाइड कर देंगे। ठीक है, तो इसको नोट डाउन कर लीजिए।
अब देखिए इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन इसका एक कह रहा है कि pump is required to lift 1000 kg of water per minute from a well of 12 metre deep and ejected with speed of 20 metre per second. ठीक है, तो how much work is done per minute in lifting the water and what must be the power output of the pump. तो सबसे पहले तो इसको समझ लें कि ये क्या है, कहना क्या चाह रहे हैं कि अगर ये लिफ्ट है one thousand K G of the water per minute ऐसा काम अगर कर रहे हैं तो पर मिनट, तो, तो हम ऐसा निकाल लेते हैं कि वर्क डन पर मिनट कितना हो रहा होगा पर मिनट। तो इसमें हम ऐसा बोल सकते हैं कि एम जी एच पर मिनट में ही उसको जब नाम ही दे दिया एक मिनट के लिए, तो वन मिनट को अभी उतना भाव नहीं देंगे, उतना ही छोड़ देंगे उसको, पर मिनट में बोल रहे हैं ना इसीलिए। वन थाउजेंड जी का वैल्यू हमारा है दस और ये बारह मीटर उसको उठाना है, तो कितना हो जाएगा बच्चों, यहाँ से ट्वेल्व के ऊपर चार जीरो इतना, मतलब वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड इतना जूल करेगा। अच्छा, खाली वो उठा नहीं रहा है, साथ साथ उसको इजेक्ट विद स्पीड भी कर रहा है ट्वेंटी मीटर पर सेकंड के स्पीड से, ठीक है। तो उस पर फिर काइनेटिक energy भी काम में कुछ लग जाएगा। तो वर्क डन दूसरा कि work done due to the height हो रहा होगा, work done due to the their motion, due to motion per minute, per minute. ये बार बार इसलिए कर रहे हैं कि वर्क डन बाई पर मिनट, और क्वेश्चन में शायद वो पूछ रखा है कि पर मिनट या लिफ्टिंग में कितना कर रहा होगा, तो हम टाइम से डिवाइड ना कर कर पर मिनट पर मिनट ऐसा बोलते रहे। तो equal to half M V square, तो one by two thousand into velocity is twenty five, five का स्क्वायर, तो ट्वेंटी फाइव बाई टू कितना हो जाएगा twelve point five, twelve point five into one thousand करेंगे तो वन टू फाइव डबल जीरो ऐसा। तो एक लाख बीस हज़ार जूल यहाँ से लग रहा है, वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड और ट्वेल्व थाउजेंड इतना है, तो टोटल कितना काम कर आ, कितना हो जाएगा बच्चों, ट्वेल्व थाउजेंड और उसमें ऐड कर देंगे तो one lakh thirty two thousand five hundred. तो टोटल जो आपको वर्क होगा पर मिनट ये आ जाएगा one lakh thirty two thousand five hundred joule per minute. तो जो पूछा था उसका ये आंसर है, और बाकी आउटपुट कितना है तो यही वाला हो जाएगा। आप इसको सेकंड में कर दो, one thirty two thousand five hundred, एक मिनट में कितने सेकंड, सिक्सटी सेकंड, तो सिक्सटी से सिक्सटी इसको भेज दीजिएगा, सिक्स टू या ट्वेल्व, फिर सिक्सटी या ट्वेल्व, और बचा कितना फाइव, तो जीरो, डॉट सिक्स एट जा फोर्टी एट टू ट्वेल्व, फिर इतना काफ़ी है। तो two twenty point eight two joule per second, और जूल पर सेकेंड यूनिट कितना है, इतना ही है, तो इतना काम ये कर रहा होगा आउटपुट वैल्यू। तो इस पार्ट का ये आंसर है। तो ये बात समझ में आया होगा आप लोगों को, ठीक है। अब आ जाइए, तो इसको इसमें कुछ था नहीं, बस वो पूछा था कि लिफ्टिंग, हाँ मतलब आपको ये, ये जो, अ, फाइव मीटर पर सेकेंड वो जो घुमाया है ना, वो आपको उसमें जानना था, तो उसके लिए था। तो हाफ एम वी स्क्वायर से, क्योंकि इजेक्टेड स्पीड कितना था उसका ट्वेंटी फाइव, ओ तभी कहूँ कि ये कम क्यों दे रहा है। इजेक्टेड स्पीड इसका बच्चों ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड है ना, तो फाइव नहीं फिर ट्वेंटी से होगा ये, तो फोर हंड्रेड यहाँ पर करना होगा, तभी उतना कम पावर आ रहा था। मैं सोच रहा था कि पावर क्यों कम आ रहा है इतना, तो ड्यू टू दिस रीजन। तो टू से टू ये कैंसिल होगा तो टू हंड्रेड हो जाएगा, फाइव मीटर नहीं है वहाँ पर ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड है, फोर हंड्रेड हो जाएगा, तो टू यहाँ से टू लाख हो जाएंगे ये, तो वहाँ से थ्री वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड, इसको हटा देता हूँ फिर यहाँ से कितना हो गया ये टू लाख, और ये कितना हो गया, मतलब दो जीरो ही थ्री जीरो है और टू है तो टू लाख हो गया, वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड है, तो कितना हो गया थ्री लाख ट्वेंटी थाउजेंड जूल ऐसा हुआ। फिर उसके बाद अगर हमें उसका क्या था, आ, जूल पर सेकंड, तो पर जूल पर मिनट हमसे पूछा था फर्स्ट पार्ट का, अगर वो उसमें पावर आउटपुट कितना चाहिए, आंसर तो एक बार को भी है, लेकिन हमें work done in per second अगर चाहिए पर सेकंड, तो यही आपका पावर हो जाएगा, और उसका वैल्यू थ्री लाख ट्वेंटी थाउजेंड जूल अपॉन सिक्सटी, तो सिक्स फाइव जा अभी थ्री जीरो है थर्टी टू बचा, सिक्स थ्री जा एटीन, सिक्स थ्री जा एटीन, सिक्स थ्री जा एटीन, तो आपको थर्टी टू थाउजेंड का इतना मिल जाएगा, फिफ्टी थ्री जूल पर सेकेंड ऐसा मिल जाएगा। <coughs> तो ये समझ में आया आप लोगों को। देखिए इसके बाद नेक्स्ट इसका, हाँ, a small body of mass m is located in the horizontal plane of the point O. The body acquired the horizontal velocity u. Find the mean power developed by the friction during the whole time of the motion if friction coefficient is k. ठीक है, तो ये तो अच्छा क्वेश्चन है बच्चों, काफ़ी आपको मज़ा आएगा इसमें कि small body of mass m is the located on the horizontal plane at point O. A body acquired the horizontal velocity u.
ऐसा है, तो उसमें पावर कितना होगा वो हमें बताना है, और उसमें डेवलप बाय द फ्रिक्शन। तो जब हॉरिजॉन्टल में है उसका, तो उसमें कुछ हमें देख समझना ही नहीं है कि पावर क्या डेवलप होगा। तो फ्रिक्शनल फोर्स यहाँ पर कितना हो जाएगा बच्चों, म्यू इंटू एम जी, या यहाँ से के वैल्यू दे रखा है माइनस के लिए ले लेंगे, के इंटू म्यू एम जी, यही होगा ना। तो वो अगर u acquire the horizontal velocity u अगर कर रहा होगा तो टाइम हमें चाहिए होगा, या वर्क डन बाई वैसे भी कर सकते हैं। तो ठीक है, हम इसके चलते वर्क डन कुछ निकाल सकते हैं, उसका वैल्यू क्या हो जाएगा कि अब सबसे पहले तो एक्सेलरेशन देख लेते हैं, और कि जब इसमें जाएगा तो नीचे हम ये सब पढ़ रखे हैं ना, एम जी है, ऊपर नॉर्मल फोर्स है, तो एम ए इक्वल टू कितना हो जाएगा, माइनस के इंटू एम जी। एम से एम कैंसिल हुआ तो के का वैल्यू कितना आ गया, ए का वैल्यू कितना आ गया, माइनस के जी। ठीक है, वो तो वहाँ से भी हमें अच्छा डबल म्यू लिख दिया क्या, एक म्यू हटा दीजिए भाई, एक, क्योंकि म्यू के जगह पर ही है ना के, क्वेश्चन का ये पार्ट है। ठीक है, तो A equal to minus K G हो गया। तो, तो कुछ डिस्टेंस चलेगा या तभी तो हम वर्क बता पाएंगे, और या टाइम भी हमें तो एक निकालना ही होगा कि v इक्वल टू या u है उसका वैल्यू, और इनिशियली अगर जीरो था तो माइनस यहाँ से कि माइनस माइनस तो के जी इंटू टी, तो t का वैल्यू कितना आ जाएगा u बाई के जी, ऐसा है ना। ठीक है, तो u का इसका वैल्यू के जी आया, तो हमसे find a friction, mine find a mean power ना, तो मीन पावर तो इतना हम ताम हम क्यों कर रहे हैं, फ्रिक्शनल फोर्स चलो ठीक है आगे की तरफ हमें काम करेगा समझने में कि टाइम का वैल्यू इतना आ गया ना, तो बस इसी से काम हो जाएगा। तो मीन पावर इक्वल टू अभी बताया था आपको, मीन पावर इक्वल टू क्या था होता था, change in kinetic energy upon time taken, ऐसा। तो चेंज इन काइनेटिक energy और कितना स्पीड एक्वायर करा यू, तो काइनेटिक energy कितना हो जाएगा बच्चों one by two M into U square, ठीक, and divided by time taken. तो टाइम टेकन के लिए कितना लेकर आया था यहाँ से T equal to U by K G, तो यहाँ से हो गया ये यू बाई के जी, तो यू से यू कैंसिल हुआ तो इसका वैल्यू कितना आ गया one by two M के जी, के इसका है कोफिशिएंट, तो मीन पावर इतना डेवलप होगा। तो ये इस पार्ट का था बच्चों, ये इसका बढ़िया था कि आप ऐसे इसका सोचिए, तो लिख लीजिए, इन सबों को लिखना है लिख लीजिए, कोई ध्यान दीजिएगा नहीं, मतलब था वहाँ पर तो एक्सेलरेशन वगैरह तो निकाल के तब भी तो आना ही पड़ता, फ्रिक्शनल फोर्स तो तब भी सोचना पड़ता। ठीक है, मैं सोच रहा था कि इसका वर्क डन निकालूंगा फिर करूँगा, लेकिन जब हमारे पास रेडीमेड फार्मूला उसके बारे में बता रखा था कि चेंज इन काइनेटिक energy है, तो ऐसे भी सोच सकते हैं। तो work energy थ्योरम बहुत चीज़ें आसान करके हमें दे देता है। ठीक है, इसको लिख लीजिए। ठीक है, अब आ जाइए इस बात को लिख लीजिए। देखिए इसका दूस-, इसका ये वाला पार्ट, सेकंड पार्ट, इसमें क्या बोला है कि कोई बोल रहा है कि maximum instantaneous power develop, maximum instantaneous power develop by the friction if the friction coefficient is k equal to a alpha root alpha x बोला है, where is, uh, where a constant and x is the distance from the point O. देखो बच्चों, इसमें क्या कर रहा है कि सेम क्वेश्चन वैसा है, इसमें बोल दिया है कि जो इसका कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन है म्यू इक्वल टू या k equal to, uh, alpha root x, ऐसा बोला हुआ है। हम्म। कोफिशिएंट को उसका बोल रहा है कि mu equal to alpha root x. तो अब हमें बताना है कि बताइए कि कितना इसमें पावर जनरेट होगा, मैक्सिमम पावर जनरेट होगा। ठीक है, तो उस केस के लिए अगर हमको अगर बता, अ, निकालना अगर होगा कि m का वैल्यू है, तो एक्सेलरेशन कितना हो जाएगा इसमें, अ, म्यू या जो मतलब इसका स्पीड था, यहाँ पर क्या था ये फ्रिक्शनल फोर्स ना, हाँ, तो frictional force equal to minus alpha x mu और ये एम जी के इक्वल होगा, तो एक्सेलरेशन मास इंटू एक्सेलरेशन कितना डेवलप होगा इतना, तो ए के जगह पर हम क्या बोल सकते हैं, minus alpha x into g, ऐसा बोल सकते हैं ना। तो ए इक्वल टू कितना हो जाएगा, d v by d t minus alpha x into g, ऐसा कह सकते हैं क्या। अब d v by d t को हम ऐसा स्टाइल में तो लिखने हमें आता है ना कि इसमें से डी एक्स डी एक्स का मल्टीप्लाई कर दे, क्योंकि जो वहाँ पर एक्स छुपा हुआ है ना उसमें वो कैसे बाहर आएगा, इसी, इसी तरीके से बाहर आ सकता है। तो d x by d t का वैल्यू कितना हो गया, वी। तो यहाँ पर हम क्या लिख सकते हैं, v into d v over d x equal to minus alpha x into g.
तो यहाँ से जब इसको वैल्यू लिखेंगे तो v into d v minus alpha x d x g को लिख दो ऐसा। ये चीज़ आया समझ में कि v into D V है alpha g x d x, इसको और अलग से लिख, लिख देता हूँ कि v d v minus alpha x, alpha g को एक साथ लिख दें, कांस्टेंट है ना, और यहाँ से एक्स डी एक्स ऐसा। तो इसको इंटीग्रेट कर दें तो हमारा काम बन जाएगा, है ना, क्योंकि वही हमें निकाल कर लेकर आना है। तो हम इसको इंटीग्रेट करते हैं, कर सकते हैं क्या, u से, मतलब u हो रहा होगा इनिशियल स्पीड और इसका v होगा और x zero to कुछ x होगा, डिस्टेंस ट्रेवल करेगा, यही होगा बच्चों। इसको सोचिए, समझिए ज़रा, इतना होगा क्या कि ये जो लगाया इसका लिमिट्स, मतलब u से v पर अगर जा रहा होगा इनिशियल स्पीड जितना होगा तो इसको हम क्या बोल सकते हैं, v square by two minus u square by two equal to यहाँ से कितना हो जाएगा, अल्फा जी एक्स का इंटीग्रेशन कितना हो जाएगा, एक्स स्क्वायर बाई टू और upper limit minus lower limit. तो ये तो आपका ये चीज़ कैंसिल हो जाएगा क्या, बिल्कुल हो जाएगा, क्योंकि u तो उसका हिस्सा है, क्वेश्चन का हिस्सा है, क्योंकि बोला है कि एक्वायर द वेलोसिटी u, इसीलिए u को रखना पड़ा हमें, एक्वायर द वेलोसिटी u। और जब अल्फा कर देता है तब कुछ और होगा, उस समय का डिस्टेंस x चल रहा होगा, क्वेश्चन में मेंशन है x is the distance from the point O, तो इनिशियल पॉइंट अगर होगा तो ठीक है, यही ऐसा ही हम उसको मानेंगे। तो जीरो टू एक्स, तो यहाँ से देखिए कि v का वैल्यू कितना आ जाएगा, v equal to u square minus alpha g x square का अंडर रूट ऐसा। तो हमारा पावर जो होगा वो क्या होगा बच्चों, power equal to force, force के जगह पे कितना था माइनस म्यू, ये वाला आपको याद होगा, ये जो फोर्स था इसमें थर्ड पार्ट का, ये इतना ही था ना, फ्रिक्शनल फोर्स, इसी के अगेंस्ट लाना था alpha x into mu g. Power जो हमें लाना था अल्फा एक्स, अल्फा एक्स तो कोफिशिएंट था तो एम जी कर देते हैं, ये था, और यहाँ से वेलोसिटी के लिए जो अभी अभी ये लेकर आए ना, ये पूरा u square minus two g, not two g is alpha g ना, अल्फा जी एक्स स्क्वायर।
ठीक है बच्चों, ये पावर हमें था और इस पावर को क्या बोला है, मैक्सिमम होगा, तो मैक्सिमम होगा तो फिर हमें मैक्सिमम मिनिमा की याद दिला रहा है, तो यानी कि हम यहाँ से क्या लिखेंगे, D P by D x, और उससे हम एक्स ढूंढ कर लाएंगे, फिर वापस वैल्यू पुट करेंगे, वो पावर आएगा। तो काम है इसमें काफ़ी, तो आ जाइए, तो अल्फ़ा माइनस अल्फ़ा हो जाएगा, एम जी हो जाएगा, और under root of U square minus alpha g x square, और फिर यहाँ से माइनस अल्फ़ा एम जी यहाँ से करेंगे, और रूट का जब भी करते हैं तो टू रूट एक्स हो जाएगा, तो u square minus alpha g x square होगा। इसका जब आप डिफ्रेंसिएशन करेंगे तो अंदर का यू स्क्वायर का तो हो जाएगा शून्य, क्योंकि कांस्टेंट है, minus two alpha g x, alpha g x तो अल्फ़ा जी तो ऐसा ही रहा, एक्स स्क्वायर का माइनस टू एक्स, तो ऐसा होगा, तो ये माइनस माइनस प्लस हो जाएंगे, और ये सब इक्वल टू जब मैक्सिमम होगा तो जीरो होगा ये सब वैल्यू, तो minus alpha m g under root of u square minus alpha g x square ऐसा equal to minus alpha m g, minus alpha g और टू से टू भी कैंसिल कर देता हूँ, तो अल्फ़ा जी, तो अल्फ़ा स्क्वायर और जी स्क्वायर दो बार आ रहा है तो उसको इधर ही लिख लेते हैं, और यहाँ से एम भी है तो एक्स का वैल्यू और अंडर रूट में u square minus alpha g x square. ऐसा बच्चों देखिए सॉल्व करने के बाद आएगा क्या, बिल्कुल आएगा ही आएगा। तो जब आप, सॉरी ये तो प्लस था ना, माइनस माइनस प्लस, ठीक है, तो किसी को एक तरफ रख दीजिए, इसमें अल्फ़ा एम जी एक्स को एक तरफ रखेंगे, फिर इसको इधर रखेंगे, तो क्या क्या है, alpha m g under root of u alpha g x square, तो alpha m g under root of u square था ना ये, u square alpha g x square equal to यहाँ से ये सेम क्वांटिटी था u square alpha g x square, और यहाँ से एक एक्स था, फिर एम था, जी स्क्वायर था, अल्फा स्क्वायर था। इस बार सही लिखा हूँ, नहीं तो फिर मुझे देखना पड़ेगा, alpha m square g square x, ठीक है, alpha g square m square x, तो ऐसा होगा। तो अल्फा एम जी तो पहले मुहूर्त में इसको कट कट लगा दीजिए, अल्फा जी एम, तो एक केवल जी एल बचा, इधर होगा स्क्वायर तो कितना आ जाएगा बच्चों ये यू स्क्वायर माइनस, अच्छा एक चीज़ और है बच्चों इसमें छूटा हुआ, क्यों क्या छूटा हुआ है कि जब इसमें एक एक्स तो इसका बचा हुआ था ना, एक बार डिफ्रेंसिएशन किए थे, इसमें प्रोडक्ट रूल बेसिकली लगा, this function and this function, तो अल्फा एक्स एम जी का किया तो अल्फा एम जी ए हुआ और ये रूट वाला एज इट इज रहा। जब दूसरी बार किया तो अल्फा एम जी है तो एक्स लिखना भूल गया, इसमें एक्स भी होगा साथ में, तो यहाँ से एक्स स्क्वायर भी होगा, नहीं तो फिर वो कैंसिल नहीं होता है यहाँ से।
ये वाला चीज़ कैंसिल नहीं होता, ये एक्स स्क्वायर होगा इसके साथ, तो U square alpha g x square होगा। और फिर यहाँ से क्या बचा आपके पास, अल्फा जी और एक्स स्क्वायर, देखो बोल रहा था, तो कितना हो गया U square equal to two alpha g x square. तो एक्स का वैल्यू कितना हो गया, U square over two alpha g x square का, तो एक्स का वैल्यू कितना आ जाएगा यहाँ से, under root of U upon under root of two alpha g, ये हमारा एक्स का वैल्यू आ गया U upon under root two alpha g, ठीक है। तो इस पोजीशन पर हमारा मैक्सिमम पावर मिलेगा। अब वो मैक्सिमम पावर क्या होगा, फिर से आपको पुट करना पड़ेगा। इसमें आपका वैल्यू कितना था, पी के जगह पर माइनस म्यू का वैल्यू अल्फा एक्स लेने को बोला था, फिर उसके बाद एम जी था, और वेलोसिटी के लिए कितना आ गया था बच्चों, यू स्क्वायर माइनस, ये तो यही वाला था, U square minus alpha g x square ऐसा। और हमें एक्स का वैल्यू अभी क्या लेकर आए हैं, हमें एट एक्स पर निकालना है alpha, sorry u by x का वैल्यू यही था ना, u by two alpha g under root two alpha g ऐसा। तो इसका वैल्यू अब इसमें पुट करेंगे और जो वैल्यू आएगा वही हमारा आंसर होगा। तो यहाँ से इसका वैल्यू हो गया अल्फा एक्स के जगह पे u under root of two alpha g, m g as it is रहेगा, यू स्क्वायर तो यू स्क्वायर रहा, अल्फा जी स्क्वायर करेंगे तो यहाँ से कितना आ जाएगा u square by two alpha g. तो ये अल्फा जी वाले जो थे यहाँ से यहाँ से कैंसिल हो जाएंगे, टू अल्फा जी था ना, नहीं तो अनडिफाइंड मतलब जीरो होने लगता, डिफाइन नहीं। तो यहाँ से कितना हो जाएगा alpha u m g under root of two alpha g ऐसे, और u minus sorry ये यू स्क्वायर है, u square minus u square by two करेंगे तो कितना आ जाएगा you by root two ऐसा। तो देखो, तो इसमें तो इसको पिक कर लेते हैं, ठीक, और रूट टू और रूट टू, तो one by two m u square तो बाहर आ गया, काइनेटिक energy है ना, ठीक है। इसको और उससे भी कर सकते थे, वो change in kinetic energy upon उसके साथ, और टाइम का जो वैल्यू आएगा यहाँ से अल्फा जी बचा है, अल्फा जी बचा है यहाँ पर भी, तो रूट अल्फा जी ऊपर की तरफ चला जाएगा, तो मैं इसमें चाहता तो डायनेमिक और काइनेमेटिक्स में लगाकर भी वो टाइम लेकर आता तो उसका टाइम का वैल्यू होता जितना भी है two upon under root alpha g, तो डायरेक्ट वहाँ पर या one upon under root alpha g, तो उससे भी वैल्यू आ जाता। तो खैर इसमें आपको सीखने को मिला होगा। तो ये इसका वैल्यू है। तो ये बात समझ में आया बच्चों। तो ये पावर के ऊपर था, पावर के ऊपर एक दो क्वेश्चन और आपको बताऊंगा। तो ठीक है, नेक्स्ट क्लास में जब हम लोग मिलेंगे तो स्टेबल इक्विलिब्रियम के बारे, मतलब इक्विलिब्रियम के बारे में सीखेंगे। तीन तरह के होते हैं, न्यूट्रल इक्विलिब्रियम, स्टेबल, अनस्टेबल, ठीक है। और इस पर कुछ मिक्स क्वेश्चन और देखेंगे, पूरा work energy थ्योरम का, और कुछ प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन के लिए देखेंगे। तो लगभग लगभग ये चैप्टर समाप्ति के ऊपर है। जब वंस भी ये सब कर देंगे तब फिर एस सी वर्मा के सॉल्यूशन के लिए जाएंगे, ठीक है बच्चों। आज के लेक्चर में इतना ही। नेक्स्ट लेक्चर में जब मिलेंगे तो जो टॉपिक मैंने अभी बताया उसके बारे में देखेंगे। Thanks for your time.